हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और आज हम शॉर्ट लेने जा रहे हैं किल करने को, किस चैप्टर को भाई? Thermal Properties of Matter को, ठीक है ना। आज का जो हमारा ये चैप्टर है थोड़ा थियोरेटिकल है, थोड़ा सा न्यूमेरिकल वाला पोर्शन है, लेकिन अच्छा चैप्टर है, क्यूट चैप्टर है, मजा आएगा आपको पढ़ने में। मैं आपको हर बार की तरह आज बोलूंगा कि अपनी कॉपी, पेन, दिमाग, पानी की बोतल लेकर बैठो और लगातार चेक करो कि आपने जो नोट्स बनाए हैं वो यहाँ मैच हो रहे हैं कि नहीं। फटाफट कंसेप्ट एट अ ग्लांस का ये वीडियो है। यहाँ पर जो बच्चे आते हैं और ये सोचते हैं कि यहीं से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, वो ये ऐसा ना करें। ऑब्वियस सी बात है, आपका एग्जाम आने वाले दस दिनों, पंद्रह दिनों में है, बीस दिनों में है, तो भाई यहाँ से कुछ भी नया पढ़ना स्टार्ट ना करें। अगर आपको कुछ नया पढ़ना है तो हमारे जो कंसेप्चुअल वीडियोस हैं, जो बेस वीडियोस हैं, उन्हें जाकर देखिए और वहां से पढ़ना स्टार्ट करिए। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए जो बस एग्जाम देने वाले हैं सत्रह जुलाई को NEET का, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस लेक्चर को। इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, ये सारी की सारी चीजें आज हम निपटा देंगे। Temperature, heat, thermal expansion, specific heat, calorimetry, latent heat, heat transfer, perfectly black body क्या होती है, स्टीफेंस लॉ और अपना Newton's law of cooling, Wien's displacement law, green house effect, सब कुछ आज हम पढ़ लेंगे। चलो भाई, तो सबसे पहले देखते हैं टेम्परेचर क्या होता है। Temperature is the degree of hotness और कोल्डनेस, है ना। किसी बॉडी में कितना, कोई बॉडी कितनी गर्म है या कितनी ठंडी है, ये आपको तभी पता चलता है जब आप उसका टेम्परेचर जान पाओ, है ना। नहीं तो आप हाथ से टच करके ये बता देते थे, बता सकते हो अभी भी, क्या पहले क्या पहले की क्या बात करूं, अभी की बात करूं, अगर मैं आपको बोलूं कि ऑब्जेक्ट बताओ ठंडा है कि गर्म है, आप उसको टच करोगे और बता दोगे कि ये गर्म है, है ना, या बता दोगे कि ये ठंडा है, है ना। बट ये कितना ठंडा है, कितना गर्म है, ये सारी बातें आपको करनी पड़ती है जब आप टेम्परेचर की बात करने लगते हो। यार बीस डिग्री सेल्सियस का जो ऑब्जेक्ट है वो भी ठंडा कहलाएगा, पांच डिग्री सेल्सियस का जो ऑब्जेक्ट है वो भी ठंडा कहलाएगा, ठीक है ना। तो ये जो डिग्रीज हैं, ये जो डिग्रीज हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, टेम्परेचर बोलते हैं। आई बात समझ में? So the factor that determines the flow of heat, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप फ्लो ऑफ हीट की बात करते हो, मान लीजिए जैसे एक आप चाय, चाय का कप है, मान लीजिए, मान क्या लीजिए, ऐसा डायग्राम बनाऊंगा ना कि तुम लोग बहुत चक्के रह जाओगे और बोलोगे कि वाह यार सर क्या चाय का कप बनाया, वाह यार सर वाह। मान, मानते हो कि नहीं मानते? अरे तुम्हारे भाई को मानते तो सब है। वाह सर वाह, क्या बात है, क्या बात है। तो मैं बोल रहा हूं कि अगर मान लीजिए इस चाय का इनिशियल टेम्परेचर है अस्सी डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, और सराउंडिंग का टेम्परेचर है बीस डिग्री सेल्सियस, तो आपको पता है हीट का ट्रांसफर कहां से कहां होगा, हीट का ट्रांसफर कहां से कहां होगा, यहां से हीट निकलेगी और सराउंडिंग में जाएगी। कब तक होता रहेगा ऐसा? जब तक चाय का टेम्परेचर सराउंडिंग टेम्परेचर के बराबर ना हो जाए। तो टेम्परेचर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हीट के ट्रांसफर में। हीट हमेशा फ्लो करती है from higher temperature to lower temperature. Heat हमेशा कहां से कहां फ्लो, फ्लो करेगी? From higher temperature to lower temperature, from naturally, है ना, from higher temperature to temperature to to lower temperature. आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। क्लियर है पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? नहीं सर कोई दिक्कत नहीं। अच्छा सर उल्टा नहीं हो सकता? नहीं उल्टा कभी नहीं होगा, कभी नहीं होगा, या हो सकता है? हो सकता है, लेकिन हमको उसमें फिर एक्सटर्नल एजेंसी की मदद लेनी पड़ेगी, हमको दुनिया जहान की मदद लेनी पड़ेगी, हमें पैसा खर्च करना पड़ेगा। अभी कोई पैसा खर्च नहीं हो रहा। गर्म चाय को अगर मैं रख दूं किसी कमरे में जाकर, वो ठंडी हो जा रही है, कोई पैसा खर्चा नहीं हो रहा। लेकिन अगर मैं किसी गर्म चीज को वापस ठंडा करना, ठंडी चीज को वापस गर्म करना चाहूं तो फिर मुझे पैसा खर्च करना पड़ेगा। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हो। अरे भाई मान लो कोल्ड ड्रिंक, समझना मेरी बात, कोल्ड ड्रिंक ठंडी थी, आपने उसको लाके रख दिया हमारे रूम में, गर्म हो गई कोल्ड ड्रिंक। अब उस कोल्ड ड्रिंक को अगर ठंडा करना है, वापस वापस ठंडा करना है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा? पैसा खर्च करना पड़ेगा। वो आप समझोगे आगे जाकर, ठीक है। थर्मोडायनामिक्स जब पढ़ेंगे ना, जब रेफ्रिजरेटर की बात करेंगे, तब आपको समझ में आएगा। तो ठीक है भाई, हीट की बात करने से पहले हमें जानना चाहिए था कि ये टेम्परेचर किस चिड़िया का नाम है और टेम्परेचर क्यों जरूरी है। टेम्परेचर इसलिए जरूरी है क्योंकि हीट की जो डायरेक्शन है, कि हीट कहाँ जा रही है, सिस्टम से उस सिस्टम में जा रही है कि उस सिस्टम से इस सिस्टम में आ रही है, ये आपको तभी समझ में आएगा जब आप दोनों सिस्टम के टेम्परेचर्स को जान पाओगे। और टेम्परेचर क्या होता है? डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस। अब देखो मैंने आपको क्या बताया कि एक बॉडी जो है वो 20 डिग्री सेल्सियस की भी ठंडी कहलाती है, 5 डिग्री सेल्सियस की भी ठंडी कहलाती है। तो अगर कोई मुझसे पूछे कि भाई ये ऑब्जेक्ट बताओ ठंडा है कि नहीं, मैंने टच करके देखा 20 डिग्री सेल्सियस का था, मैंने बोला ठंडा है। फिर मेरे को बोला कि 5 डिग्री सेल्सियस वाला जो ऑब्जेक्ट है उसे छूकर बताओ, मैंने उसे भी छुआ, मैं कहा ये भी ठंडा है। आपसे पूछा आपसे पूछा कि कौन ज्यादा ठंडा है, तो मैं कहा ये 5 डिग्री सेल्सियस वाला जो ऑब्जेक्ट है ये ज्यादा ठंडा है, है ना। लेकिन आप मुंह से नहीं बता पा रहे हो कि इसका टेम्परेचर कितना है, आप बस इतना बता पा रहे हो हाथ से छू के कि ये ज्यादा ठंडा है, वो कम ठंडा है। तो भाई ये ज्यादा कम से जिंदगी नहीं चल रही थी। उनने बोला एक थर्मोमीटर यानी कि एक डिवाइस बनाना पड़ेगा, इंस्ट्रूमेंट बनाना पड़ेगा जो बता पाए कि कोई ऑब्जेक्ट कितना ठंडा है या कितना गर्म है। तो हमने क्या बनाया भाई? थर्मोमीटर बनाया। An instrument used to measure the temperature of a body is called a thermometer. For construction of the thermometer two fixed reference point, ice point और स्टीम पॉइंट are taken. मतलब जब आप थर्मोमीटर बनाते हो, चाहे कौनो थर्मोमीटर बनाओ, चाहे सेल्सियस का हो, चाहे फ़ारेनहाइट का हो, चाहे केल्विन का हो, चाहे कोई भी हो, सत्यम नाम का थर्मोमीटर बना दो, उसको उसको जब आप कैलिब्रेट करोगे तो दो पॉइंट होने चाहिए फिक्स, एक होना चाहिए आइस पॉइंट और एक होना चाहिए स्टीम पॉइंट। कैलिब्रेशन के लिए दो पॉइंट सेट किए गए थे, हमने नहीं सेट किए, जो साइंटिस्ट लोग थे उन्होंने सेट करके दे दिए। जब भी आप कोई थर्मोमीटर बनाओगे तो उसको आप कैलिब्रेट करोगे दो पॉइंट पर, एक आइस पॉइंट पर और एक स्टीम पॉइंट पर। <clears throat> आई मेरी बात समझ में? अब चाहे वो सेल्सियस स्केल हो, फ़ारेनहाइट हो, केल्विन हो, कुछ भी हो, ठीक है। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। थर्मोमीटर के कुछ टाइप्स दिए गए हैं। लिक्विड थर्मोमीटर या ideal gas thermo ideal gas thermometer होते हैं, गैस थर्मोमीटर जो आपको दिया है आइडियल गैस थर्मोमीटर होता है, ठीक है ना। और एक पायरोमीटर होता है, इसकी टेम्परेचर रेंज भी आपको प्रोवाइड कर दी गई है, ठीक है ना। वैसी स्केल कौन कौन सी होती है, <clears throat> कौन कौन सी स्केल होती है? एक सेल्सियस स्केल होती है, एक सेल्सियस स्केल होती है, एक फ़ारेनहाइट स्केल होती है। फ़ारेनहाइट स्पेलिंग देख लीजिएगा प्लीज एक बार, फ़ारेनहाइट स्केल होती है और एक होती है हमारी केल्विन स्केल, है ना। सेल्सियस में हमेशा डिग्री सेल्सियस लगता है, फ़ारेनहाइट में डिग्री फ़ारेनहाइट लगता है, बट केल्विन में कभी भी डिग्री नहीं लगता, ये बात याद रखना, केल्विन में कभी भी डिग्री नहीं लगता है। सारी स्केल में एक पॉइंट आइस पॉइंट होता है कैलिब्रेशन के लिए और एक स्टीम पॉइंट होता है कैलिब्रेशन के लिए, ठीक है ना। और किसी ना किसी तरीके से आप सेल्सियस स्केल की वैल्यू को फ़ारेनहाइट में चेंज कर सकते हो, फ़ारेनहाइट की सेल्सियस में चेंज कर सकते हो, फ़ारेनहाइट को केल्विन में कर सकते हो, केल्विन को फ़ारेनहाइट कर सकते हो, केल्विन को सेल्सियस कर सकते हो, सेल्सियस को केल्विन कर सकते हो। हर तरीके से एक दूसरे की वैल्यू को आप चेंज कर सकते हो। इसके लिए आपको जरूरत पड़ती है कन्वर्जन फैक्टर की। तो चलिए चलते हैं कन्वर्जन फैक्टर पे। स्केल ऑफ टेम्परेचर, अब देखो <clears throat> यहां पर जो कन्वर्जन है वो डिपेंड करता है इस फॉर्मूले पे। ये जो फॉर्मूला है आप चाहो तो इस फॉर्मूले को भी याद कर सकते हो, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद करना, अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद करना है तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन रह जाता है, आप समझ लो कि कैसे ये फॉर्मूला आया है, ठीक है ना। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं कि अगर मुझे डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में चेंज करना है और मुझे कन्वर्जन फैक्टर बनाना है, कन्वर्जन यूनिट बनानी है या कन्वर्जन का एक फॉर्मूला बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, मान लीजिए मुझसे पूछ लिया गया कि सुनो क्या करो 24 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में चेंज करके बताओ कि फ़ारेनहाइट में कितना दिखेगा 24 डिग्री सेल्सियस। तो आप पता है कैसे कन्वर्ट करोगे इसको, बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, degree Celsius temperature, temperature in degree Celsius minus ice point, minus ice point यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है, upon steam point minus ice point. बस ये देखो जो लिखा हुआ है, एक एक्स स्केल को वाई स्केल में चेंज करना है तो temperature in X minus ice point upon steam point minus ice point, वही तो किया मैंने। डिग्री सेल्सियस को मुझे फ़ारेनहाइट में चेंज करना है तो degree Celsius minus ice point upon steam point minus ice point, ठीक है। किसमें चेंज करना है, फ़ारेनहाइट में, चलिए फ़ारेनहाइट में चेंज करेंगे, माइनस इसका जो स्टीम पॉइंट होता है वो होता है 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। क्या होता है, 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। मतलब सेल्सियस स्केल में हम मानते हैं कि बर्फ जमती है जमती है 100 डिग्री सेल्सियस पे, फ़ारेनहाइट में हम मानते हैं कि 32 डिग्री फ़ारेनहाइट पे बर्फ जम जाती है। आप अपने नाम की भी स्केल बना सकते हो कि सत्यम, मैंने नाम से स्केल बना दी कि सत्यम स्केल है। यहाँ पर जो बर्फ जमती है वो 48 डिग्री एस पे जमती है। मैंने अपनी स्केल को नाम दे दिया एस, डिग्री एस, मैंने नाम दे दिया भाई डिग्री एस और मैंने बोल दिया कि इसका आइस पॉइंट है 48 डिग्री एस। आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो नीचे 212 इसका स्टीम पॉइंट होता है minus minus thirty two Fahrenheit, thirty two thirty two degree Fahrenheit. अब देखो 24 डिग्री सेल्सियस को आपको चेंज करना था तो आप इस वैल्यू को यहां से हटा दो और यहां पर पुट कर दो क्या, 24 डिग्री सेल्सियस। इसको सॉल्व करो, इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको डिग्री फ़ारेनहाइट की वैल्यू मिल जाएगी। समझे कि नहीं समझे? तो ऐसे ही आप डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में ला सकते हो, फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में ला सकते हो, डिग्री सेल्सियस को केल्विन में ला सकते हो, केल्विन को डिग्री सेल्सियस में ला सकते हो, फ़ारेनहाइट को केल्विन में ला सकते हो और केल्विन को फ़ारेनहाइट में ला सकते हो। सबके बीच के रिलेशन आपको दे दिए गए हैं, डरने वाली बात है ही नहीं। चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हीट की। Heat is a form of energy, simple बात। Heat is a form of energy but it is energy in transit.
But it is energy in transit, मतलब ये हमेशा मूव करते हुए दिखाई देती है, बाउंड्री क्रॉस करेगी तो ही दिखाई देगी, नहीं तो नहीं दिखाई देगी। एनर्जी इन ट्रांजिट। <coughs> किसी बर्तन में गर्म पानी भरा हुआ है, मैं आपको दूर खड़ा कर दूं बर्तन से, और दूर रखा हुआ है बर्तन, आप देखकर नहीं बता पाओगे कि उस बर्तन में गर्म पानी है या नहीं, है ना, दूर से नहीं बता पाओगे। आप जैसे ही जाके उस बर्तन को टच करोगे ना, तुरंत आपको गर्म लगेगा। क्यों? क्योंकि आपने हाथ जैसे ही टच किया, टेम्परेचर डिफरेंस क्रिएट हुआ, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण हीट मूव हो गई higher temperature to lower temperature, और आपके हाथ को फील हो गया कि सामने वाला जो बर्तन था वो गर्म था। समझे कि नहीं समझे? तो हीट तभी फील होती है जब उसको आप बाउंड्री क्रॉस करने दो। बर्तन की बाउंड्री क्रॉस करके वो हाथ पर आई, तब जाकर आपको हीट फील हुई। दूर खड़े होकर आपको हीट फील नहीं हो रही थी। आगे जाके होगी जब आप रेडिएशन पढ़ोगे, अभी नहीं हो रही है, ठीक है ना। अभी हम नए नए, अभी हमको इतना समझ में आया कि heat is energy in transit, मतलब हमेशा एनर्जी क्या करेगी, आपको ट्रांजिट करते हुए दिखेगी, तब वो हीट कहलाएगी। आई बात समझ में? Okay. Which characterize the thermal state of the matter, it is it is transferred from one body to the other due to temperature difference. बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात है, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण ही क्या होता है, हीट का ट्रांसफर होता है। Heat is a scalar quantity, सबसे पहली बात, heat is a scalar quantity. अच्छा, जिसका डायमेंशन होता है M L square T minus two, ये एनर्जी का डायमेंशन है, याद करो किसका डायमेंशन है, एनर्जी का डायमेंशन है, ठीक है ना। And its SI unit is joule, while practical unit is calorie. Calorie practical unit है, ज्यादा प्रैक्टिकल यूनिट कैलोरी है जूल के, जूल के अलावा। एक कैलोरी किसके बराबर होती है, 4.18 जूल के बराबर होती है। जब भी आप अपना सिस्टम देखोगे, ये थर्मोडायनामिक्स में आप पढ़ोगे कि जब भी सिस्टम से हीट बाहर जाएगी, मान लीजिए आपका सिस्टम है, है ना, जब भी सिस्टम से हीट बाहर जाएगी तो आप उसको बोलोगे कि हीट क्या हुई है, रिजेक्ट हुई है, और आप उसे क्या लोगे, नेगेटिव लोगे। और जब भी बाहर सराउंडिंग से सिस्टम में हीट आएगी तो आप बोलोगे कि हीट क्या हुई है, ऐड हुई है, और आप उसको क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे। हम थर्मोडायनामिक्स में पढ़ेंगे। क्लियर? पक्का? हाँ सर। चलो <clears throat> तो ये आपको समझ में आ गया कि हीट किस चिड़िया का नाम है। नेक्स्ट इज थर्मल एक्सपेंशन। देखो दुनिया की हर चीज, लगभग लगभग हर चीज क्या करती है, टेम्परेचर के साथ एक्सपैंड करती है या कॉन्ट्रैक्ट करती है। चाहे वो रेल की पटरी हो, चाहे वो आपके ब्रिजेस हो, ब्रिजेस में आपने देखा होगा रबर के पट्टे लगाए जाते हैं, या जो ब्लॉक्स होते हैं ब्रिजेस के, उनके बीच में छोटा छोटा सा गैप छोड़ा जाता है। वो इसलिए छोड़ा जाता है क्योंकि सबको पता है, सबको पता है कि थर्मल एक्सपेंशन जैसी चिड़िया एग्जिस्ट करती है। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर समझ में आई, पक्का समझ में आई। क्लियर है? इवन जो घर में <clears throat> आपके वायर टंगा होता है, जिसमें आप लोगों के घर में, मेरे जैसे मेरे घर में मेटल का वायर है जिसमें कपड़े सूखते हैं, है ना, जब गर्मी आती है ना तो वो मेटल का वायर धूप में पड़े पड़े थोड़ा सा क्या कर जाता है, लटक जाता है। और जैसी ठंड आती है तो बहुत थोड़ा सा, मतलब इतना आपको दिखेगा भी नहीं हो सकता है, बहुत थोड़ा सा क्या कर जाता है, कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। ये आपको कैसे समझ में आता है? ये आपको समझ में आता है, मतलब मुझे कैसे समझ में आता है, क्योंकि मेरे घर पे जो ये वायर है ना, उसके पीछे क्या है, एक दीवार है, चूने की दीवार है, है ना। तो जो जंग के निशान होते हैं ना, वो जंग के निशान उस दीवार पे छप जाते हैं। तो मैं देखता हूं कि जंग के निशान के नीचे मेरा वायर आ गया है लटक के, कब? गर्मियों में हल्का सा लटक के नीचे आ गया, तो मुझे दिखता है कि जंग का निशान तो ऊपर है और वायर नीचे कैसे है? इसलिए क्योंकि थर्मल एक्सपेंशन हो गया, वायर लटक गया। समझे कि नहीं समझे? उसमें बहुत सारे रीजन रीजन भी होते हैं कि उसका खुद का सेल्फ वेट होता है।
<coughs> बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन हाँ ये भी एक रीज़न है, इसको हम डिनाई नहीं कर सकते। रेल की पटरियाँ जो होती है गर्मी में क्या कर जाती है, एक्सपैंड कर जाती है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं। तो ऑलमोस्ट ऑल सब्सटेंसेस, चाहे सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैसेस हो, expand on heating and contract on cooling. The expansion of substance on heating is called thermal expansion of of substance. यहाँ पर हम एक वैल्यू का यूज करेंगे अल्फा, जो कि कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, जो आपको बताता है कि अगर आप कोई मटेरियल चूज कर रहे हो तो वो मटेरियल गर्मी के साथ या टेम्परेचर के साथ किस तर, किस तरीके से एक्सपैंड होगा, अल्फा की वैल्यू। चलिए तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं थर्मल एक्सपेंशन इन सॉलिड की, जिसमें पहला होता है लीनियर एक्सपेंशन। लीनियर एक्सपेंशन भैया चेंज इन लेंथ, आपके पास कोई बार है, मान लीजिए कोई बार है, है ना, इसकी लेंथ कितनी है आपकी, मान लीजिए एल नॉट इसकी लेंथ है, ठीक है ना। आपने इसको टेम्परेचर दिया, इसका टेम्परेचर बढ़ाया, थोड़ी देर बाद आपने देखा, थोड़ी देर बाद नहीं, थोड़े टाइम बाद आपने देखा कि इसकी टेम्परेचर, इसकी लेंथ में क्या आ गया है, चेंज आ गया है। इसकी लेंथ में क्या आ गया भाई, चेंज आ गया, डेल एल का चेंज इसकी लेंथ में आ गया है। ओके, अगर डेल एल की आप बात करोगे तो चेंज इन लेंथ कैसे निकालोगे आप, L naught alpha delta T. कैसे पता? हमने थर्मल स्ट्रेस पढ़ा है, थर्मल स्ट्रेन पढ़ी हुई है, हम जानते हैं change in length upon original length जो होता है वो होती है थर्मल स्ट्रेन, और वो किसके बराबर होती है, अल्फा डेल्टा टी के बराबर। तो अगर आप किसी भी रैंडम बॉडी को उठाओ और उसे हीटअप करो, क्या करो, हीटअप करो और उसको फ्री रहने दो, उसे कहीं से रोकना नहीं। आप देखो कि अगर मैं उसको इतना टेम्परेचर देता हूं या इतनी हीट देता हूं तो ये कितना एक्सपैंड करता है, तो लीनियरली यानी कि उसकी लेंथ कितनी एक्सपैंड होगी, L naught alpha delta T. आई मेरी बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। मतलब इसकी फाइनल लेंथ क्या हो जाएगी, L naught plus delta L, L naught plus delta L, जिसमें एल अल्फा क्या है, अल्फा है कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन, ठीक है ना। It depends on the material, where alpha is the coefficient of linear expansion whose value depends on the nature of the material, nature of the material, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, ये फॉर्मूला आप याद रखिएगा, delta L is equal to L naught alpha delta T. बहुत बढ़िया। यूनिट क्या होती है, अल्फा की यूनिट क्या होगी, पर डिग्री सेल्सियस और पर केल्विन। चलिए आगे बढ़ते हैं, सुपरफिशियल एक्सपेंशन और एरियल एक्सपेंशन। यहां पर क्या हो रहा है, एरिया इंक्रीज हो रहा है। यहाँ क्या हो रहा है, एरिया इंक्रीज हो रहा है। मतलब मान लीजिए पहले एरिया ये था और उसके बाद क्या हो जाएगा, एरिया ये हो जाएगा। एरिया क्या कर गया भाई, बढ़ गया। इसको बोलते हैं सुपरफिशियल एक्सपेंशन। ये ए है, ये ए प्लस डेल्टा ए है, या इसको आप ए नॉट मान लो तो ये A naught plus delta A हो जाएगा। डेल्टा ए आप कैसे निकालोगे, डेल्टा ए निकालोगे आप A naught beta into delta T से। अब ये बीटा किस चिड़िया का नाम है, beta is the coefficient of, coefficient of superficial expansion, ठीक है ना, कोएफिशिएंट ऑफ सुपरफिशियल एक्सपेंशन या areal expansion, coefficient of areal expansion. अच्छा लग रहा था बोलने में इसलिए मैंने ये लिख दिया।
<coughs> एरियल एक्सपेंशन। तो फाइनल एरिया कितना हो जाएगा? फाइनल एरिया हो जाएगा A naught one plus beta delta T, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट इज वॉल्यूम और क्यूबिकल एक्सपेंशन, समझ गए होंगे आप, समझ गए होंगे। जब आप टेम्परेचर दोगे तो वॉल्यूम में कितना चेंज आएगा, ये आपका कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन या क्यूबिकल एक्सपेंशन बताएगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये डेल्टा ए होगा भाई, ठीक है, यहाँ पर delta V is equal to V naught gamma delta T, gamma ही है ना, चलिए गामा है, ठीक है ना। कोएफिशिएंट ऑफ गामा क्या होगा? Coefficient of cubical expansion, coefficient of cubical expansion, वाह एक number, coefficient of cubical expansion, ठीक है, नाइस, वेरी गुड। अब यहां पर एक चीज आती है, एक रिलेशन आता है, वो रिलेशन जरा फटाक से हम देख लेते हैं कि जो गामा होता है वो थ्री टाइम्स ऑफ अल्फा होता है और जो बीटा होता है वो टू टाइम्स ऑफ अल्फा होता है। ये बात याद रखिएगा, अभी इसको प्रूव करने की जरूरत हमें नहीं है, हाँ लेकिन ये है और आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं या अपने फॉर्मूला शीट में चेक कर सकते हैं कि आपने लिखा है कि नहीं। जो आपका कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन है वो थ्री टाइम्स ऑफ अल्फा होता है और जो कोएफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन है वो टू टाइम्स ऑफ अल्फा होता है। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, बायमेटालिक स्ट्रिप। क्या बायमेटालिक स्ट्रिप? यहां पर दो स्ट्रिप आपको दी गई है, दो मेटालिक स्ट्रिप आपको दी गई है जिनकी लेंथ सेम है, उनको हमने फिक्स कर दिया है साइड से, क्या कर दिया है, जोड़ दिया है, फेविकोल लगाकर जोड़ दिया है, है ना। अब उनकी लेंथ एल है, एक का कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है अल्फा वन, दूसरे का है अल्फा टू, अल्फा वन जो है अल्फा टू से बड़ा है। अच्छा, अगर मैं इसको थोड़ा सा हीटअप करूं, हीटअप करूं मतलब डेल्टा टी इसका बढ़ाऊं, पॉजिटिव रखूं, टेम्परेचर बढ़ाऊं, तो क्या होगा, तो क्या होगा, जिसका कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है वो ज्यादा बढ़ने की कोशिश करेगी। अरे भाई चेंज इन लेंथ किसका ज्यादा होगा, change in length alpha, change in length किसका ज्यादा होगा, चेंज इन लेंथ ज्यादा होगा वन वाले का एज कंपेयर टू सेकंड, लेकिन वो दोनों फंसे हुए हैं, क्या है, दोनों चिपके हुए हैं, तो क्या करेंगे भाई, ऐसा कुछ होगा जो आप शायद ना सोच पाए या शायद सोच भी ले। क्या होगा अगर हमने इनको हीट किया तो, जैसे ही आप इसे हीट करोगे तो देखो ऐसा कुछ होगा। मैं बनाता हूं, एक सेकंड, मुझे जरा अपने अंदर के एम एफ हुसैन को जगाने दीजिए। सर यार आप कैसे मजाक उड़ाते, मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, तारीफ कर रहा हूँ मैं, अपनी भी और <laughs> उनकी भी, हैं। अरे यार कंटिन्यू टू ट्राई आउट, ठीक है, कुछ ऐसी कंडीशन हो जाएगी, है ना। ओके सर, कुछ ऐसा हो जाएगा, कुछ इस तरीके का काम हो जाएगा, ठीक है ना किशोरी, कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए। अब आप देखोगे कि भाई ये है एक तो रेडियस आर वन बाहर, आर वन बोलो इसको, are to बोलो, आर वन बोलिए, ये हो गया कि रेडियस आर वन और ये हो गया रेडियस ऑफ कर्वेचर are to.
दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है। अगर आप देखोगे तो ऊपर वाली लेंथ थोड़ी सी बढ़ गई है, है ना, और नीचे वाली लेंथ से वो थोड़ी ज्यादा है। तो आप ये देखना कि जिसका भी अल्फा ज्यादा होता है बेंडिंग हो जाती है उस साइड से, है ना। यहाँ पर क्या हो गई है, बेंडिंग हो गई है। क्या हो गई है, ये बेंडिंग हो गई है। तो आपको अगर ऐसा डायग्राम मैं दे दूं और पूछूं बताओ इसमें से दोनों में से किसका कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन ज्यादा है, तो आप देखकर बता दोगे कि भैया नीचे वाली नीचे रहेगी, ऊपर वाली ज्यादा मुड़ी है, तो इसका अल्फा क्या होगा, अल्फा वन अल्फा टू से ज्यादा होने वाला है। ये बात पक्की है। ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्लीज ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गेन और loss in time pendulum. Pendulum का केस है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, टेम्परेचर जब बढ़ेगा तो जो आपका पेंडुलम की वायर है वो क्या हो जाएगी, या तो लेंथ में बढ़ जाएगी या तो लेंथ में कम हो जाएगी। क्यों? अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे <clears throat> टेम्परेचर बढ़ाओगे तो लेंथ बढ़ेगी, टेम्परेचर कम करोगे, ठंडा करोगे तो टेम्परेचर लेंथ क्या हो जाएगी पेंडुलम की, कम हो जाएगी। आइए समझते हैं इस चीज़ को। समझते क्या है, फटाक से इसका वो देखेंगे फॉर्मूला, क्योंकि यार समझने का तो टाइम हमारे पास है नहीं, <clears throat> मतलब डिराइव करने का टाइम हमारे पास है नहीं। आई होप आपको पुरानी चीज़ें याद होंगी तो आप फटाफट समझते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। This is the length, this is the length, this is the mass, ठीक है। ओके सर, तो मैं ये बोल रहा हूं कि अगर आप हीट अप करो चीज़ों को, अगर आप हीट करोगे, अगर आपने चीज़ को इसको हीट किया, इसको आपने हीट किया तो क्या होगा भाई, टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो लेंथ क्या कर जाएगी, बढ़ जाएगी। लेंथ क्या करेगी, बढ़ेगी। एक सेकेंड, अगर आप हीट करोगे, हीट करोगे तो फिर क्या होगा, जो लेंथ होगी, जो लेंथ होगी वो बढ़ जाएगी। लेंथ अगर बढ़ जाएगी तो टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन क्या होता है भाई, two pi under root L by G होता है। अगर एल बढ़ गया तो आपको ऐसा नहीं लगता कि टाइम पीरियड भी बढ़ जाएगा? तो हाँ बोलोगे कि टाइम पीरियड भी क्या कर जाएगा, बढ़ जाएगा। और अगर टाइम पीरियड बढ़ गया, मुझे बताओ इसके ऑसिलेशन का टाइम पीरियड बढ़ गया, खुद सोचो <clears throat> एक घड़ी है उसमें ये पेंडुलम ढक टक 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 हो रहा है, एक एक सेकंड हिल रहा है। अब भाई ये धीरे धीरे हो रहा है, ये क्या हो गया, लेंथ लंबी हो गई इसकी, तो टाइम पीरियड अब बढ़ गया। अरे समझ रहे हो, ऑसिलेशन का टाइम बढ़ गया है, अब वो देरी से पहुंच रहा है, एक ऑसिलेशन उसका देरी से कंप्लीट हो रहा है, तो एक सेकंड देरी से कंप्लीट होगा, एक सेकंड देरी से कंप्लीट होगा, तो क्या होगा भाई, घड़ी स्लो हो जाएगी। घड़ी क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। समझे कि नहीं समझे? क्या बोलेंगे इसको हम, आ, स्लो वॉच, या मैं बोलूं gain in loss हो, लॉस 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 लॉस, क्या हो जाएगा भाई, लॉस ऑफ टाइम होगा, लॉस इन टाइम होगा, लॉस इन टाइम होगा। बोले तो घड़ी स्लो, घड़ी घड़ी क्या बोलेंगे, घड़ी थकेली हो जाएगी, घड़ी क्या हो जाएगी, थकेली हो जाएगी। थकेली मतलब धीरे धीरे चलेगी, स्लो हो जाएगी, थकेली हो जाएगी। यहां लिख देता हूं स्लो हो जाएगी, ठीक है ना। अब घड़ी अगर स्लो हो जाएगी तो फिर क्या होगा भाई, हमको देर से टाइम पता चलेगा, है ना। एक घंटे में पहले हो, हो सकता था, एक घंटे में पहले एक घंटे में चार बज जाता था, चार से पाँच एक घंटे बज जाता था। अब पता चला डेढ़ घंटे में चार से पाँच हो रहा है, हमको पता ही नहीं चल रहा कि घड़ी क्या हो गई है स्लो। कभी होता है ना सेल खत्म हो जाते हैं, बैटरी खत्म हो जाती है, तो क्या होता है, हमें हाथ में हाथ में जो घड़ी पहनी होती है उसमें हम देखते हैं पाँच बज गया और सामने देखते हैं कि यार अभी तो यहाँ पे वो बज रहा है, पौने पाँच बज रहा है, समझ रहे हो। मतलब क्या हो गई, घड़ी स्लो हो गई है, है ना, पक्का, ओके सर। चलिए भाई, तो ये आपको समझ में आ गया। अच्छा, अगर इसका उल्टा हो जाए तो, अगर हम इसको उल्टा कर दें, इसको अगर हम कूल कर दें तो, अगर हम क्या करें, कूल करें तो क्या होगा, लेंथ सिकुड़ेगी, लेंथ क्या हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी, लेंथ कम हो जाएगी, लेंथ कम होगी तो टाइम पीरियड कम हो जाएगा, टाइम पीरियड कम होगा तो टाइम पीरियड कम हो जाएगा तो क्या होगा, जल्दी जल्दी टाइम हो जाएगा। तो भाई पता चला 45 मिनट में एक घंटा हो गया, 45 मिनट में क्या हो गया, एक घंटा हो गया। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, जल्दी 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 टाइम चल रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा, घड़ी तेज चलेगी, घड़ी घड़ी तेज चलेगी, तो हम बोलेंगे इसको गेन इन टाइम हो गया, हमारे पास एक्स्ट्रा टाइम आ गया, गेन इन टाइम हो गया, घड़ी तेज चलेगी, घड़ी तेज तर्रार, तेज तर्रार हो जाएगी, तेज तर्रार हो जाएगी, तेज चलने लगेगी घड़ी। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो इसके लिए एक फॉर्मूला है हमारे पास कि <coughs> गेन इन टाइम पीरियड या गेन गेन और लॉस इन टाइम पीरियड कितना होता है, तो वो फॉर्मूला है half into alpha into delta theta into T, delta theta into T, ठीक है ना। ये फॉर्मूला आपको या क्या करना है, याद करना है। इसको मैं डाल देता हूँ सोन पापड़ी के डब्बे में। अल्फा आपको पता है कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है, डेल्टा थीटा आपको पता है टेम्परेचर डिफरेंस है, ये क्या है, टेम्परेचर डिफरेंस है भाई, टेम्परेचर डिफरेंस है, है ना। ये मत बोलना कि ये चीज ये चीज़ क्या है, ये क्या है, ये चेंज इन टाइम है, चेंज इन टाइम पीरियड है, है ना। और ये क्या है भाई, ये क्या है, ये टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड है। इसका मतलब ये है, ध्यान से सुनो, इसका मतलब ये है कि टी टाइम पीरियड में, टी टाइम, अरे इतना पतला पेन, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि टी टाइम पीरियड में लॉस हो रहा है आपको डेल्टा टी का, समझ रहे हो, लॉस या गेन जो भी हो रहा हो, टी टाइम पीरियड में लॉस या गेन हो रहा है आपको डेल्टा टी का, ठीक है, ओके सर, ठीक है। तो एक सेकंड में कितने का लॉस होगा, मतलब एक सेकंड में आप कित, कितनी देर में एक सेकंड होगा, तो वो होगा भाई delta T by T into एक सेकंड, समझ रहे हो कि नहीं। अच्छा, टी टाइम में कितना लॉस होगा पूछेगा, बताओ 24 घंटे में कितना लॉस और गेन हो गया, 15 घंटे में कितना लॉस और गेन हो गया, तो आप क्या करोगे, ये निकालोगे डेल्टा टी बाई टी और उसको मल्टीप्लाई कर दोगे जितने टाइम में वो पूछ रहा है। तो ये चीज़ आपके बहुत काम की है, यही आपसे बार बार पूछेगा कि भैया इतना टाइम, इतना टेम्परेचर बढ़ाने से लेंथ अगर इतनी बढ़ गई तो बताओ कितना गेन और लॉस हुआ है, तो आप इस फॉर्मूले से निकाल लोगे। आई मेरी बात समझ में? पक्का 100%? जी सर 100%, एकदम मस्त। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। हाँ, अनोनिमस, अनोनिमस बोल रहा हूँ, anomalous, anomalous exceptional behaviour of water. ये तो सबको पता है कि क्या करता है भाई, सारे लिक्विड्स, इसका जो पीटी डायग्राम होता है, जो वाटर का पीटी डायग्राम होता है, उसका जो स्लोप होता है वो नेगेटिव आता है, बाकी सबका पॉजिटिव आता है। तो इसलिए क्या करता है वाटर एनामोलस बिहेवियर शो करता है, यानी कि जब आप आप वाटर को ठंडा करोगे तो ठंडा होने पे ये क्या कर जाता है, एक्सपैंड कर जाता है। बाकी सारे जितने लिक्विड्स हैं वो ठंडा होने पर क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। मतलब अगर आप पानी की बॉटल दो लो और पानी की बॉटल को एकदम ऊपर तक नेक टू नेक भर दो, है ना, उसमें ढक्का लगाओ और उसको फ्रीजर में डाल दो, जब आप अगले दिन देखोगे जब उसमें बर्फ जम गई है तो बॉटल फट जाएगी। क्यों? क्योंकि जब पानी ठंडा होता है ना तो उसको ज्यादा ज्यादा जगह घेरने की आदत हो जाती है, ज्यादा एक्सपैंड करता है वो। आई मेरी बात समझ में, समझ रहे हो? इसको बोलते हैं एनामोलस बिहेवियर ऑफ एक्सपेंशन। <clears throat> इसका बहुत ज़्यादा फायदा है। फायदा ये है जहाँ पर बर्फ़ जमती है, जहाँ पर क्या बोलते हैं बर्फीले पानी में एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, अपनी फिश विश होती है, उनको जिंदा रखने के लिए ये एनामोलस बिहेवियर ऑफ वाटर अच्छी बात है। यानी कि भगवान ने ये चीज़ सोच के रखी हुई थी कि ऐसा होगा तो हम क्या करते हैं, वाटर बनाते हैं, वाटर को एनामोलस एनामोलस बिहेवियर दे देंगे तो सबका काम बन जाएगा, ठीक है ना। So this is the anomalous behaviour of water, यानी कि वाटर जब <clears throat> चार डिग्री सेल्सियस पर पहुंचता है तो उसकी डेंसिटी क्या हो जाती है, सबसे ज्यादा हो जाती है, और और ठंडा अगर होता है तो डेंसिटी वापस क्या होने लग जाती है, कम होने लगती है, है ना। मान लीजिए एक पॉन्ड है, पॉन्ड में <clears throat> लेयर्स ऑफ वाटर है, है ना। तो जब पानी जमना चालू होता है, आप देखना घर पे भी देखना, जब पानी जमना चालू होता है आप अपनी ट्रे निकालना, ट्रे को निकालना और उसमें पानी भरना, उसको अंदर रख देना फ्रीजर में, और थोड़ी देर बाद जब आप फ्रीजर से निकालोगे ट्रे को, देखना आप उसको टच करके पहले बर्फ ऊपर जमी रही होगी और नीचे पानी पानी होगा। तो मतलब जो बर्फ जमती है पानी में वो ऊपर से नीचे की तरफ जमती है, बाकी लिक्विड्स में नीचे से ऊपर की तरफ जमती है। क्या होता है, नीचे वाली लेयर जो होती है वो ऊपर आती है, मतलब सबसे ऊपर वाली लेयर ठंडी हुई, जैसे जैसे ठंडी होती है, देखो टेम्परेचर कम कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे टेम्परेचर मान लो दस डिग्री सेल्सियस है, फिर यहाँ टेम्परेचर नौ डिग्री सेल्सियस है, फिर यहाँ टेम्परेचर आठ डिग्री सेल्सियस है, फिर यहाँ छः डिग्री सेल्सियस है। समझना मैं क्या बता रहा हूँ, जैसे जैसे आप टेम्परेचर कम कर रहे हो डेंसिटी बढ़ती जा रही है। ऊपर वाली लेयर आई भाई, ऊपर वाली लेयर जो थी पानी की वो ठंडी हुई, ठंडी हुई मतलब मान लो दस से नौ डिग्री सेल्सियस आगे जो डेंसिटी बढ़ गई। अब क्योंकि ऊपर वाली लेयर ठंडी हो गई, उसकी डेंसिटी बढ़ गई, तो वो नीचे चली जाएगी, नीचे से नई लेयर ऊपर आ जाएगी, फिर उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, उसकी डेंसिटी बढ़ेगी, उसका टेम्परेचर कम होगा, डेंसिटी बढ़ेगी, वो नीचे चली जाएगी। फिर एक नई लेयर आएगी, उसका टेम्परेचर कम होगा, वो ठंडी होगी और वो भारी हो जाएगी, नीचे चली जाएगी। ऐसा करते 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 एक लेयर आएगी ऊपर जो चार डिग्री सेल्सियस पर हो जाएगी, मतलब पूरे पानी का टेम्परेचर चार डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। ऐसे करते करते हर लेयर आएगी ऊपर, ठंडी होगी, नीचे चली जाएगी, लेयर आएगी ठंडी होगी, नीचे चली जाएगी, क्योंकि भारी होगी ना, डेंसिटी बढ़ गई, ऊपर आएगी ठंडी होगी, नीचे चली जाएगी। एक पॉइंट आएगा जब पूरी लेयर का टेम्परेचर चार डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, और सबसे ऊपर वाली लेयर जो है, सबसे ऊपर वाली लेयर जो है वो नीचे जा ही नहीं पाएगी। क्यों? क्योंकि चार डिग्री सेल्सियस के बाद देखो जैसे ही आप टेम्परेचर कम कर रहे हो डेंसिटी भी क्या हो रही है, कम हो रही है। अब चार डिग्री सेल्सियस के नीचे वाली सारी लेयर तो भैया क्या है, भारी है, तो वो नीचे जा ही नहीं सकती, तो वो ऊपर ही रह जाएगी। अब वही लेयर ऊपर रह के जमती जाएगी, जमती जाएगी, जमती जाएगी और उस पर क्या जम जाएगी, बर्फ जम जाएगी। तो सबसे पहले ऊपर वाली लेयर जमेगी, फिर उसके नीचे वाली जमेगी, ऐसे करके पानी जमना स्टार्ट होता है। इसको बोलते हैं एनामोलस बिहेवियर ऑफ वाटर, ठीक है ना। इसका पीटी डायग्राम का जो स्लोप होता है डीपी बाई dt, वो क्या होता है, नेगेटिव होता है। किसके लिए, वाटर के लिए। किसके लिए, वाटर के लिए। चलो बहुत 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 अच्छी बात है। यही कहलाता है एनामोलस बिहेवियर ऑफ वाटर या एक्सेप्शनल एक्सपेंशन ऑफ वाटर। अब बात करते हैं स्पेसिफिक हीट की। स्पेसिफिक हीट वो क्वांटिटी ऑफ हीट होती है which is required to raise the temperature of unit mass of a substance by one degree Celsius called specific heat, ठीक है ना। इसको मैं छोटे सी से रिप्रेजेंट करता हूं, C is equals to Q upon M M delta T, या आप ऐसा लिख सकते हो Q is equals to M C delta T. ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, बहुत काम आएगा कैलोरीमेट्री में, प्लीज इसे याद रखिएगा। इसकी यूनिट क्या होती है क्यू की, क्यू की यूनिट होती है जूल। तो स्पेसिफिक हीट की क्या होगी, स्पेसिफिक हीट की यूनिट होगी जूल पर केजी केल्विन, या फिर हो सकती है जूल पर ग्राम केल्विन, या हो सकती है जूल पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, है ना, क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस है। टेम्परेचर डिफरेंस या, या केल्विन में हो या फिर डिग्री सेल्सियस में हो, एक ही बात है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो यहां से आपको समझ में आया कि एसआई यूनिट क्या है भाई, ये है, ये है, ये है। अच्छा, ये भी हो सकती है, <clears throat> ये भी हो सकती है, और कैलोरी, कैलोरी पर केजी केल्विन, ये भी हो सकती है ना। चलो बहुत बढ़िया, ये है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। ये एसआई यूनिट दे दी गई है आपको। Next is the specific heat capacity can have value zero to infinity, जो हमको पढ़ना होती है वो जीरो टू इन्फिनिटी ही होती है। For some substances under particular situation can have negative values also, हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अगर मान लीजिए सी की वैल्यू इन्फिनाइट हो जाए, अगर सी की वैल्यू इन्फिनाइट हो जाए, इसका मतलब क्या होगा मुझे बताइए। अगर सी की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाती है, सी की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाती है, इसका मतलब यह है कि डेल्टा टी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टेम्परेचर डिफरेंस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। इसका मतलब यह है कि आप जब रिसोर्सेज की बात करोगे, या मैं बोलूं जब आप रिजर्वायर की बात करोगे, जब आप रिजर्वायर की बात करोगे, जब आप सिंक की बात करोगे, सोर्स की बात करोगे, है ना, तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि अच्छा सिंक सोर्स जो हमारे होते हैं उनका जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है वो इन्फानाइट होती है। क्या होती है, इनफाइनाइट होती है, क्योंकि कोई टेम्परेचर डिफरेंस उसमें आता नहीं है। कितनी भी हीट सप्लाई कर दो, कितनी भी हीट निकाल लो। आगे जाके पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक्स में। Next is the product of mass of body and the specific heat is termed as heat capacity. अच्छा, अगर इसको मैं सी बोलता हूँ भाई, छोटा सी, छोटा सी, छोटा सी, छोटा सी, छोटा सी, छोटा भीम, छोटा भीम, छोटा भीम, छोटा सी, छोटा सी, हाँ। तो मैं बोल रहा हूं कि mass into specific heat capacity जो होती है उसको हम हीट कैपेसिटी बोलते हैं। Capital C is equals to M into small C. Specific heat capacity into mass is nothing but heat capacity. Heat capacity की यूनिट क्या हो जाएगी बताओ मुझे, जूल पर केल्विन। क्या हो जाएगी, जूल पर केल्विन। क्यों, इसकी यूनिट है जूल पर केजी केल्विन, मास हो जाएगा केजी में, केजी केजी कट जाएगा तो आंसर आ जाएगा जूल पर केल्विन। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। Next is molar heat capacity. ठीक है, the amount of heat required to change the temperature of a unit mole of substance by 1 degree Celsius is termed as molar specific heat. तो क्या दिक्कत है, वही चीज तो घुमाकर बोल दी गई।
वही चीज तो घुमाकर बोल दी गई है। C M molar specific heat is Q upon mu delta T, molar specific heat. दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? इसकी यूनिट हो जाएगी joule per mole kelvin, joule per mole kelvin, ठीक है, okay. Generally for gases two molar heat capacities are common, molar heat capacity at constant pressure and molar heat capacity at constant volume. Constant pressure पर कितनी हीट सप्लाई करें, कांस्टेंट वॉल्यूम पर कितनी हीट सप्लाई करें, टेम्परेचर, टेम्परेचर चेंज 8 डिग्री सेल्सियस लाने के लिए, 1 डिग्री सेल्सियस, 8 नहीं, एक, एक, एक डिग्री सेल्सियस, है ना। तो कांस्टेंट प्रेशर पर रखकर गैस को हम कितनी हीट सप्लाई करें कि उसके, उस पर 1 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चेंज आ जाए, इसको हम बोलते हैं specific heat at constant pressure. और सेम हम करते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे भी, ठीक है ना। ओके, बहुत बढ़िया। ये सिर्फ गैसेस के लिए होती है, लिक्विड के लिए नहीं होती। लिक्विड में एक ही स्पेसिफिक हीट होती है, स्पेसिफिक हीट एट एक ही, एक ही होती है, और गैस में दो होती है, specific heat at constant pressure and specific heat at constant volume. Solid में नहीं होती, सॉलिड में एक ही स्पेसिफिक हीट होती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। कैलोरीमेट्री, कैलोरीमेट्री सबसे इंपॉर्टेंट है। कुछ नहीं, एक हाथ दे एक हाथ ले, एक हाथ दे एक हाथ ले। जितना हीट मैं गेन करूंगा सामने वाला उतना हीट लॉस करेगा, वो लॉस करेगा तब मैं गेन करूंगा, मैं लॉस करूंगा तो सामने वाला गेन करेगा, इसके बिना और कुछ नहीं हो सकता। अरे यार, energy can neither be created nor be destroyed. अगर कहीं से एनर्जी निकली है तो कहीं जा रही होगी, ये बात पक्की है, यही कैलोरीमेट्री है। अब देखो इतनी अंग्रेजी पढ़ोगे तब तुमको समझ में आएगा, मैंने जो बोला तुम समझोगे नहीं। क्या है calorimetry? Means measurement of heat. Okay, when a body at higher temperature is brought in contact with another body at lower temperature, ठीक है, the heat lost by the hot body is equal to the heat gained by the colder body. Okay, provided no heat is allowed to escape to the surrounding. मतलब एक इंसुलेटेड चैम्बर में ये सारे काम होंगे। ये क्या है? एक इंसुलेटेड चैम्बर है। इंसुलेटेड चैम्बर पता है कि नहीं? यहाँ से कोई हीट का लॉस या गेन नहीं हो सकता, हीट का लॉस या गेन नहीं हो सकता, यहाँ से हीट ट्रांसफर बाहर अलाउड ही नहीं है, जीरो है। समझे? हाँ सर समझे। यहाँ पर एक बॉडी में लेकर आऊंगा, दूसरी बॉडी में लेकर आऊंगा कैलोरीमेट्री के अंदर, है ना, एक कैलोरीमीटर होता है उसके अंदर लेकर आऊंगा, और ये ठंडी बॉडी है, बॉडी है या गर्म बॉडी है, ये क्या करेगी? हीट इसको सप्लाई कर देगी, तो इसका टेम्परेचर ड्रॉप हो जाएगा, इसका टेम्परेचर गेन हो जाएगा, बात खत्म, बस और कुछ नहीं करना है। Okay, a device in which heat measurement can be made is called calorimeter, and if temperature changes heat exchange is given by, मैंने आपको बोला था ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, Q is equals to MC del theta, यही लगा लगा के आप क्वेश्चन सारे सॉल्व कर लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is latent heat. Latent heat वो हीट होती है जब आपको क्या कराना हो, फेस का चेंज कराना हो कांस्टेंट टेम्परेचर पर। आप देखना जब भी फेस का चेंज होता है टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाता है। पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर पूरा उबल जाता है, पानी 0 डिग्री सेल्सियस पर ही बर्फ बन जाता है। पहले आप पानी को ठंडा करते हो तो 0 डिग्री सेल्सियस का वाटर होता है, फिर 0 डिग्री सेल्सियस की बर्फ बनती है। वैसे जब आप पानी को उबालते हो तो 100 डिग्री सेल्सियस का पहले पानी होता है, फिर 100 डिग्री सेल्सियस की स्टीम हो जाती है। समझा करो मेरी बात, इसको बोलते हैं हम क्या, phase change process. Phase change process हमेशा कांस्टेंट टेम्परेचर पर होती है और लकीली कांस्टेंट प्रेशर पर भी होती है, ठीक है। The heat required to change the phase of a system is proportional to the mass of the system. Obvious सी बात है यार, ये जो L है ये लेटेंट हीट होता है, Q is directly proportional to M, प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाया तो क्या आ गई, latent heat. Q is equals to M into L. L is the latent heat, L is the latent heat. पक्का? हाँ सर, पक्का? हाँ सर। तो लेटेंट हीट की यूनिट क्या होती है? लेटेंट हीट की यूनिट होती है जूल पर केजी। क्या होती है? जूल पर KG. L is the latent heat which is defined as the amount of heat required to change the phase of a unit mass of a substance at given temperature. Given temperature मतलब constant temperature. Next is, next point is, in case of ice the latent heat of fusion of ice is 80 calorie per gram and in case of water latent heat of vaporization is 539 calorie per gram. कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। Water equivalent, water equivalent of a given body is that mass of water whose heat capacity is equal to the heat capacity of a given body. मान लीजिए आपको कोई गिवन बॉडी दी है स्टील, स्टील मान लीजिए कोई एक बॉडी दी है स्टील जिसकी स्पेसिफिक हीट आपको दे दी गई, स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टील आपको कुछ दे दी गई, मान लो कुछ भी दे दी गई, मुझे नहीं पता, कुछ भी दे दी गई, ठीक है ना, <clears throat> लिखूंगा नहीं, कोई वैल्यू नहीं लिखता मैं, और आपको मास ऑफ स्टील दे दिया गया। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर बिल्कुल समझ रहे हैं। तो जब आप ये बोलते हो कि whose heat capacity is equal to heat capacity of given body, तो भाई मैंने बोला कि आप कैपिटल सी ऑफ स्टील यानी कि आप हीट कैपेसिटी ऑफ स्टील निकाल सकते हो क्या? आपने बोला हाँ सर, वो हम निकाल लेंगे मास ऑफ स्टील को मल्टीप्लाई करके स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टील से, ठीक है। Clear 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 clear. मैं जब इसको स्पेसिफिक हीट या मैं बोलूं हीट कैपेसिटी ऑफ वाटर से इक्वेट करूंगा, वो क्या होगी? Mass of water into specific heat of water. जब मैं इनको इक्वेट करूंगा, mass of water into specific heat of water is equal to mass of steel into specific heat of steel, तो ये जो मास ऑफ वाटर है upon specific heat of water, this is the water equivalent of the steel, this is the water equivalent, this is the water equivalent. सीधे सीधे क्वेश्चन आप जब जब करोगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। कुछ नहीं होता है भाई, specific heat of a body को, sorry heat capacity of a body को आप हीट कैपेसिटी ऑफ वाटर से इक्वेट करते हो, उससे आप एमडब्ल्यू की वैल्यू निकालते हो मास ऑफ वाटर की, यही आपका वाटर इक्विवेलेंट होता है of steel. This is the water equivalent of steel, this is the water equivalent of steel. समझ में आया? हाँ सर समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ गया भाई हीट ट्रांसफर। हीट ट्रांसफर क्या होता है? The process of heat transfer. देखो हीट ट्रांसफर ही होगी तभी हीट का मतलब है। जिंदगी में आप ये बात याद रखना, जो बड़े बड़े फॉरेन ऑथर होते हैं वो कभी भी हीट को हीट नहीं बोलते, कभी भी वर्क को वर्क नहीं बोलते थर्मोडायनेमिक्स में। हमेशा थर्मोडायनेमिक्स में आप हीट ट्रांसफर पढ़ोगे, वर्क ट्रांसफर पढ़ोगे, क्योंकि खाली हीट का कोई मतलब नहीं है। हीट अगर किसी बॉडी में कंटेंट है तो कोई काम की नहीं है। हीट जब ट्रांसफर करती है तो ही उसका सिग्निफिकेंस होता है, वर्क जब बाउंड्री क्रॉस करता है तो ही उसका सिग्निफिकेंस होता है। इसलिए एक्चुअल में हीट ट्रांसफर हमको पढ़ना पड़ता है, हीट के बारे में कोई बात नहीं होती।
तो अगर हीट ट्रांसफर करा रहे हैं हम तो हीट ट्रांसफर के बहुत सारे मोड्स होते हैं अलग अलग। जैसे आप कहीं ट्रैवल करना चाहो तो आप बाइक से आ सकते हो, मतलब आप बाय रोड जा सकते हो, आप बाय एयर जा सकते हो, आप पानी के थ्रू जा सकते हो। तो क्या है, मोड्स ऑफ ट्रांसफर है। वैसे ही हीट जब ट्रांसफर होती है तो उसके डिफरेंट डिफरेंट मोड्स होते हैं। एक मोड है उसका कंडक्शन, एक है कन्वेक्शन और एक है रेडिएशन। यहाँ हम कंडक्शन और रेडिएशन की ज़्यादा बात करेंगे, कन्वेक्शन की बात ज़्यादा नहीं होगी। चलिए, conduction, the process of heat transmission in which the particles of the body do not leave their position is called conduction. Basically ये किसमें होता है? सॉलिड्स में होता है। बेसिकली ये किसमें होता है? सॉलिड में ज़्यादा देखा जाता है कंडक्शन, ठीक है ना। इसका फॉर्मूला क्या है हीट ट्रांसफर का? Q is equals to K A delta T T upon L. What is this? What is this? Q upon, ऐसे याद कर लो, Q upon T into A, ये ऐसे याद कर लो, Q upon T, Q upon T is equals to K A D T by D X, K A D T by D X. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझे। ये ज़्यादा अच्छा फॉर्मूला है, आप इसको ज़्यादा अच्छे से याद कर सकते हो। देखो मैं आपकी कंफ्यूजन नहीं बढ़ाऊंगा, इसको हटा लो, इसको यहाँ से हटा लो, है ना, इस फॉर्मूले को याद कर लो, ये ज़्यादा अच्छा फॉर्मूला है। Minus K A D T by D X, इस टी को मैं कैपिटल कर देता हूँ, एक सेकंड का मुझे टाइम दीजिए, मैं इसको क्या कर देता हूँ, कैपिटल कर देता हूँ, D T by D X. अच्छा <clears throat> ये माइनस साइन क्यों लगा है और ये क्यू बाई टी क्या होता है उसको समझते हैं। ये है क्या भाई, ये क्या है, हीट है, जूल है, जूल पर सेकंड क्या होता है, वॉट होता है। तो इसकी यूनिट क्या होगी भाई, अरे यार इसकी यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट होगी, इसकी यूनिट होगी क्या, वॉट. क्या होगी, वॉट. तो ये क्या होता है, minus K A delta D T by D X. ये क्या है, <clears throat> K is the conductivity, K is the conductivity. Minus sign क्यों लगा है, क्योंकि हम सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को फेल नहीं होने देना चाहते, आगे जाके बात करेंगे। देखो माइनस साइन इसलिए लगा हुआ है, अभी बताता हूं मैं आपको। ये एरिया है, ये क्या है, area of cross section. A is the area of cross section, ठीक है ना, लिखा हुआ है वहां पर। और ये dt क्या है, change in temperature. dt is nothing but change in temperature, change in temperature, change in temperature. अगर आपको ये दिक्कत लग रही है तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, इस तरीके से लिख सकते हो, K A delta T by del X, ऐसा भी लिख सकते हो, है ना। वो स्मॉल चेंज के लिए था, मैं इसको डेल्टा टी लिख देता हूँ। Delta T is the temperature, change in temperature, यानी कि T two minus T one होगा। और आपको पता है हीट का ट्रांसफर हमेशा higher temperature to lower temperature होता है। हम फाइनल माइनस इनिशियल लिख रहे हैं, higher temperature to lower temperature, higher temperature to lower temperature. Heat का transfer higher temperature to lower temperature होता है, है ना, फाइनल माइनस इनिशियल। तो T2 two minus T one हमेशा एक नेगेटिव वैल्यू आएगी, उस नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने के लिए हमने यहाँ पहले से साइन लगाया हुआ है माइनस, ठीक है। And what is delta X, it is the length, change in length या लेंथ, ठीक है। चलो वेरी गुड। तो आप चाहो तो इस तरीके से याद कर सकते हो इस फॉर्मूले को। ये थोड़ा सा अलग फॉर्मूला है, मैं सपोर्ट नहीं करूंगा इस फॉर्मूले को, इसको आप अलग कर लो भाई, मैंने जो आपको बताया आप उस तरीके से इस फॉर्मूले को याद कर सकते हो।
ठीक है, ओके सर, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है, सब परफेक्ट है, ठीक है भाई। <clears throat> आगे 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 बढ़े। अगर आपको कोई बोले कि कंडक्टिविटी की यार वो, वो निकाल कर दो, यूनिट निकाल कर दो, निकाल लोगे क्या? निकालोगे क्या? ये वॉट दिया हुआ है, वॉट के अपॉन में एरिया चला जाएगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर मीटर चला जाएगा, नीचे केल्विन आ जाएगा, तो वॉट पर मीटर केल्विन आ जाएगा। नहीं आई बात समझ में? अरे नहीं आई बात समझ में? उफ, देखो ये वॉट है, वॉट इज इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या है भाई, कंडक्टिविटी की तो हमको यूनिट निकालनी है, एरिया है तो मीटर स्क्वायर होगा, चेंज इन टेम्परेचर है तो केल्विन में ही होगा, डिवाइड बाय डिग्री सेल्सियस में भी हो सकता है, डिग्री सेल्सियस में भी हो सकता है, डिवाइड बाय डेल्टा एक्स, ये किसमें होगा, मीटर में ही होगा। मीटर से इसको काट दो, ये नीचे आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, वॉट अपॉन मीटर केल्विन। तो कंडक्टिविटी की यूनिट क्या आ गई भाई, वॉट पर मीटर केल्विन। ये डिग्री सेल्सियस भी हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next heat transfer, thermal resistance. ये थर्मल रेजिस्टेंस किस चिड़िया का नाम है अब भाई? अब ये थर्मल रेजिस्टेंस किस चिड़िया का नाम है? ओफो दादा, अरे बाबू मोशाय, जिंदगी बड़ी, जिंदगी लंबी नहीं, क्या था डायलॉग, लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए। जानी जानी, अरे जानी सर, जानी गाने बहुत अच्छे लिखता है पंजाबी। हाँ यार ये तुम लोग सही बोले, पंजाबी गाने अगर कोई पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री अगर कोई संभाल के चल रहा है, अगर पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री कोई संभाला चल रहा है गाने गानों के मामले में तो जानी है, मैं भी ऐसा मानता हूँ। जे पता लगा मेरे डैड नू वे बचदा नहीं तू, वे पता नहीं मैं तां भी तैनू प्यार कर दी चन वे, मैं तां भी तैनू प्यार कर दी चन वे ओ। चलो भाई पहले तो ज़रा समझ लो स्टेडी स्टेट क्या होता है, है ना। फटाक से आपने देखा होगा, जब आप पढ़ोगे ना तो आपको हर जगह देखने को मिलेगा steady state, steady state, steady state. Steady state क्या होता है? स्टेडी स्टेट का मतलब ये है कि अगर मैं मान लो इसको यहाँ से हीट अप कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, यहाँ से ऐसे हीट दे रहा हूँ, ठीक है ना, हीट का ट्रांसफर हो रहा है। ये क्या कर रही है भाई, क्यों हीट का ट्रांसफर हो रहा है, ध्यान से सुनना। ये हीट का ट्रांसफर हम इस तरीके से लेते हैं, हम इस तरीके से इस हीट का ट्रांसफर लेते हैं कि अगर टाइम बदले भी तो, कभी भी आप टाइम बदलो तो इस सेक्शन का टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा, इस सेक्शन का टेम्परेचर 30 ही रहने वाला है और इस सेक्शन का टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस ही रहने वाला है। पूरी रॉड का टेम्परेचर अलग है, यहाँ 10 है, यहाँ 30 है, यहाँ 50 है, लेकिन इस सेक्शन का टेम्परेचर टाइम बदलने के बाद भी, अगर मैं बोलूँ कि जीरो है, टी is equal to zero पे मैंने देखा तो इस सेक्शन का 50 था टेम्परेचर, इसका 30 था, इसका 10 था। फिर मैंने कहा चलो दूसरे टाइम पर देखते हैं, तो मैंने टी is equal to दो सेकंड पे देखा। अब टी is equal to दो सेकंड पे देखा, यहाँ भी टेम्परेचर 50, यहाँ 30, यहाँ 10। तो यहाँ आप देख रहे हो कि सेक्शन का टेम्परेचर बदल नहीं रहा है, लेकिन हाँ अलग अलग लोकेशन पर टेम्परेचर अलग है। ऐसी कंडीशन को हम स्टेडी स्टेट बोलते हैं। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन आप करोगे सब स्टेडी स्टेट के ही होते हैं। वेरिएबल स्टेट क्या होता कि टी is equal to zero पे आपको 50 दिखता, 30 दिखता, 10 दिखता। टी is equal to to पे हो सकता है यहाँ 40 दिखता, यहाँ आपको 20 दिखने लग जाता, यहाँ 5 दिखने लग जाता। तो क्या होता है, वेरिएबल हो जाती है स्टेट। कभी हीट ज्यादा ट्रांसफर हो रही होती है, कभी यहाँ पर कम ट्रांसफर हो रही होती है। अच्छा, ये हीट ट्रांसफर रेट है भाई, ये क्या है, हीट ट्रांसफर रेट है, हीट ट्रांसफर हीट ट्रांसफर रेट है। ठीक है बाबा, ओके बाबा, बाबा बाबू है। चलो तो ये हो गई स्टेडी स्टेट की बात है। अच्छा अब मान लीजिए कि यार यही एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर की लेंथ है एल, इस कंडक्टर की लेंथ है कितनी, एल, ठीक। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना दिया है इसका, ए दिया हुआ है, कंडक्टिविटी मान लीजिए इसकी के है, ठीक है ना। तो कितना हीट ट्रांसफर रेट होगा भाई इससे, Q dot, heat transfer rate को मैं क्यू डॉट बोल देता हूं, ठीक है, is equal to K A delta T by delta X, यही होगा क्या? हाँ सर बिल्कुल यही होगा। हमको लेकिन किससे मतलब है, हमको किससे मतलब है, हमको मतलब है थर्मल रेजिस्टेंस से। अच्छा इसको इस तरीके से भी लिखा जाता है, अभी मैंने माइनस गायब कर दिया है, आप टेंशन मत लेना, माइनस क्यों गायब किया है क्योंकि अभी हमको उससे मतलब नहीं है, रहता जरूर है, उसकी मैंने आपको जरूरत बता दी है क्या होती है। चलो तो डेल्टा टी अपॉन इस डेल्टा एक्स को मैं एल लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है। अरे भाई मान लो ये x is equals to zero है और ये x is equals to L है, तो डेल्टा एक्स आप क्या लिखोगे, एल माइनस जीरो लिखोगे ना, तो एल ही आ जाएगा, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर सीधे सीधे क्या लिख दिया, एल लिख दिया, ठीक है। ध्यान से देखिए, Q dot is equals to delta T upon L upon K A, इस तरीके से लिखा जा सकता है क्या? अरे बहुत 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 प्यार से लिखा जा सकता है, बहुत प्यार से लिखा जा सकता है। आई बात समझ में, है ना। तो यहां से हम क्या करते हैं, एक एनालॉजी बनाते हैं इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की। किसकी? इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की। देखो current is nothing but potential difference divided by resistance. तो ये क्या है, ये क्या है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है ना। अगर आप देखो तो डेल्टा वी की जगह यहाँ डेल्टा टी है और आर इलेक्ट्रिकल की जगह ये वैल्यू है, तो इसको हम बोलते हैं थर्मल रेजिस्टेंस, इसको हम बोलते हैं थर्मल रेजिस्टेंस। आई बात समझ में? ओके सर, फिर से लिख दो इसको। हाँ सर अलग कलर से इसको यहाँ साइड में लिख दीजिए। तो R thermal, R thermal is nothing but L upon K into A, ठीक है, जिसमें एल क्या है, length of the conductor, L क्या है, length of the conductor, K क्या है, कंडक्टिविटी, और ए क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। समझ में आया? अरे बहुत अच्छे समझ में आया सर, ठीक है, चलिए बहुत प्यारा, बहुत प्यारा, बहुत ही शानदार। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। तो थर्मल रेजिस्टेंस आप समझ गए हो क्या होता है, मुझे आप जाकर कमेंट में बताओ कि इसकी यूनिट क्या होगी, थर्मल रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, <clears throat> सीरीज कॉम्बिनेशन। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, दो बार दो रॉड को आपने क्या कर दिया, एक से एक जोड़कर रख दिया है, सीरीज कॉम्बिनेशन मिला दिया है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो रेजिस्टेंस होता है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है सीरीज कॉम्बिनेशन में, वो होता है R one plus R two, है ना। थर्मल रेजिस्टेंस, मान लीजिए इसका रेजिस्टेंस आर वन है, इसका रेजिस्टेंस are to है, और दोनों का ही एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, ए है। दोनों का ही एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, ए है। बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई है। बस इसी से ये रिलेशन निकल कर आ जाता है, इसी से ये रिलेशन, ये रिलेशन निकल कर आ जाता है। अगर ये लेंथ बराबर नहीं है तो सीरीज कॉम्बिनेशन की जो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी आएगी, जो सीरीज कॉम्बिनेशन की कंडक्टिविटी आएगी वो क्या आएगी, L one plus L two upon L one upon K one plus L two upon K two. कैसे किया है, थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालो, यहाँ रखो, यहाँ रखो, जो कट रहा है वो काट दो, यही सारी वैल्यूज आने लग जाएंगी, ठीक है ना। ठीक है, डेरिवेशन का बिल्कुल भी टाइम नहीं है हमारे पास, तो हम क्या कर रहे हैं, सीधा सीधा फॉर्मूला देखते हुए चल रहे हैं। अगर L one is equal to L two हो जाए तो ये फॉर्मूला क्या हो जाता है, ये हो जाता है।
ये हो जाता है two times of K one K two upon K one plus K two. If temperature of the interface inter interface of the series combination be T, मान लीजिए अगर आपसे पूछ लिया कि सुन लो यहाँ का टेम्परेचर टी वन है, यहाँ का टेम्परेचर टी है और यहाँ का टेम्परेचर टी टू है, तो बताओ कि ये सरफेस टेम्परेचर कितना होगा। तो मैंने आपको बताया कि भाई स्टेडी स्टेट है, जितना हीट ट्रांसफर रेट यहाँ से हो रहा है उतना ही हीट ट्रांसफर रेट यहाँ से हो रहा है और उतना ही हीट ट्रांसफर रेट यहाँ से हो रहा है। आई मेरी बात समझ में? तो हम बोल सकते हैं Q dot is nothing but temperature difference T minus delta T, T minus delta T upon delta T upon क्या होगा, thermal resistance L one upon K one into A, L one upon K one into A, तो उसको मैं बोल सकता हूँ R one is equals to is equals to T two minus T upon second thermal resistance. यही तो होगा। इन दोनों को आप इक्वेट कर देना, T1 की वैल्यू आपको पता होगी, T2 की वैल्यू आपको पता होगी, R1 R2 आप निकाल लेंगे, इससे क्या निकल आएगा, T निकल आएगा, ठीक है ना। तो उसी से ये फॉर्मूला भी निकल कर आया है, उसी से ये फॉर्मूला निकल कर आया है इंटरफेस का, K1 T1 plus K2 T2 upon K1 plus K2, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, next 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 next, parallel combination. Parallel combination जैसे अगर आपने <clears throat> थोड़ा सा अगर पढ़ा होगा इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस के बारे में, तो वहां पर जो पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस होता है, तो हम बोलेंगे अगर आप आर इक्विवेलेंट निकाल रहे हो पैरेलल में, तो वो क्या होता है, वन अपॉन क्या होता है, one upon R E is equals to one upon R one plus one upon R two. बस यही फॉर्मूला आपको लगाना है, आंसर आपका आ जाएगा, खत्म, ठीक है, ओके। तो one upon R E is equals to R one plus R two upon R one R two, ठीक है ना। तो आर इक्विवेलेंट किसके बराबर आ गया, R one R two upon R one plus R two के बराबर, R one R two upon R one plus R two के बराबर, ठीक है, ओके, नाइस नाइस नाइस, बहुत प्यारा, बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। आप क्या करोगे, फिर वही आर वन की वैल्यू यहां से निकाल के L one upon K one A K one K two A रखोगे, आंसर निकालोगे। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अगर बराबर है तो भैया ये वाला आंसर आ जाएगा, अगर नहीं है तो ये वाला आ जाएगा। आपको क्या करना है, ये याद रखना है, बस खत्म, और कुछ भी नहीं। तो सीरीज कॉम्बिनेशन, पैरेलल कॉम्बिनेशन हम ऐसे उड़ा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, formation and growth of ice on a lake, ठीक है। सिंपल सी बात है, यहां पर जितना आइस हीट रिलीज करेगी उतना ही हाइट, उतना ही सॉरी जितनी हीट आपकी आइस रिलीज करेगी उतनी हीट क्या कराना पड़ेगा, इस आइस को कंडक्ट कराना पड़ेगा। अरे भाई सुनो, मानो मेरी बात, समझो टी टाइम में, मान लीजिए टी टाइम में वाई वाई थिकनेस की बर्फ जम चुकी है, ये लेक है, इसमें टी टाइम में वाई थिकनेस की बर्फ जम चुकी है, है ना। और मैं बोल रहा हूं कि आने वाले डी टी टाइम में मैं देख रहा हूं क्या हो रहा है, तो आने वाले डी टी टाइम में मैंने देखा कि डी वाई थिकनेस की बर्फ जम रही है। अगर डी वाई थिकनेस की बर्फ जम रही है तो उसके लिए क्या करना पड़ रहा है, आइस को इतने अमाउंट ऑफ हीट को रिलीज करना पड़ रहा है। जब भी बर्फ जमती है तो हीट रिलीज करना पड़ता है, और जब पानी बनता है तो हीट एब्जॉर्ब करना पड़ता है, ठीक है ना। तो आइस बन रही है तो क्या होगी, आइस बनने के लिए हीट रिलीज करेगी। अब ये हाइट रिलीज तो हाइट बोल रहा हूं मैं, हीट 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 हीट, हीट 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 हीट। जब ये बर्फ बनेगी, जब ये बर्फ बनेगी तो बर्फ बनने के लिए हीट को क्या करेगी भाई, रिलीज करेगी। ये हीट जो रिलीज हुई है किसके पास गई है, आइस के पास गई है। यहां पर क्या जम गया है, ये आइस जम गई है भाई, इतनी आइस जम चुकी है मान लीजिए, ठीक है, ओके। ये आइस को क्या करना पड़ेगा, इतनी जितनी हीट उसने आइस से ली है उसको कंडक्ट कराकर कहां ले जाना पड़ेगा, एनवायरनमेंट में। मान लीजिए एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है थीटा डिग्री सेल्सियस, मान लीजिए, है ना, थीटा डिग्री सेल्सियस एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, ओके। मैंने बोला dt टाइम में कितने मास, कितना मास की आपकी आइस बन गई, तो डीएम मास की आइस यहां बन चुकी है, ठीक है। कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मैथ्स है, वो आपको करनी है। क्या करना है sir, <coughs> heat released by ice, heat released by ice is equals to heat absorbed by surrounding, heat absorbed by surrounding, बस और कुछ नहीं करना। कितनी हीट रिलीज हुई होगी भाई, कितना मास है, डीएम मास है, है ना। डीएम मास को क्या चाहिए होगी, लेटेंट हीट चाहिए, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर भी, हाँ सर बिल्कुल सही है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन चाहिए ना भाई। लेटेंट, ये क्या है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन है। चलिए तो dm into L is equals to, यही यही हीट क्या हुई है, आइस ने रिलीज की है, और यही ये क्या करेगा, कंडक्ट करेगा, है ना। अब ये एब्जॉर्ब्ड बाय द सराउंडिंग बोल दो या कंडक्टेड बाय द आइस बोल दो, बराबर है। जितना आइस कंडक्ट करके सरफेस पर लाएगा उतनी ही तो रिलीज होगी सराउंडिंग के पास। हाँ सर बिल्कुल मैं समझ गया। चलिए तो ये कितना हो जाएगा, conductivity of ice into area, area किसका, इस पूरे तालाब का, पॉन्ड का, वो एरिया कितना है, ए है, ठीक है ना। K A into delta T, अब डेल्टा टी मान लीजिए कितना है, फाइनल माइनस इनिशियल, है ना, थीटा माइनस जीरो, ठीक है ना, थीटा माइनस जीरो ये फाइनल बाहर का टेम्परेचर है और ये टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस की आइस बन गई है, तो थीटा माइनस जीरो, ठीक है, K A delta T by, अच्छा कितने थिकनेस की बन गई है भैया, ये बन गई है वाई थिकनेस की, है ना, इतनी इतनी इससे कंडक्ट होके जा रही है ना, तो कितनी थिकनेस है इसकी, वाई, ठीक है, ओके। तो D M into L K A delta theta upon L into कितने टाइम में हुआ है ये, टी टाइम में हुआ है। समझ रहे हो कि नहीं सर? हाँ बिल्कुल समझ रहे हैं। अच्छा डी टी टाइम में हम चेक कर रहे हैं, कितने टाइम में हम चेक कर रहे हैं, डी टी टाइम में हम चेक कर रहे हैं, पक्का? हाँ सर पक्का। अच्छा ये जो डीएम है इसको आप क्या लिख सकते हो, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख सकते हो। डेंसिटी किसकी, आइस की, तो हम इसको लिखेंगे density of ice, density of ice into area, जो पॉइंट का एरिया है, इंटू कितनी थिकनेस है भैया, कितनी जमी है, डी वाई जमी है, A into D Y, D M को आप ए इंटू डी वाई बोल सकते हो, into latent heat is equal to K A into theta into D T upon Y. समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं, ठीक है। तो यहां से आप बोल सकते हो कि dy by D T जो होगा वो किसके बराबर होगा, d y by d t is equal to A से ए आपने काट दिया, कितना आ जाएगा d y by d t is equal to K into theta, K into theta और कुछ और कुछ और कुछ divide by L into rho of ice, rho of ice into L into Y, ठीक है ना। एक दो, ये एक दो, ये तीन, ये के ए, ठीक है, चलो ठीक है, बिल्कुल सही है, चेक कर रहा था मैं, कुछ मिस तो नहीं हो गया। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये फॉर्मूला आ गया आपका, ये क्या है भाई, रेट ऑफ आइस फॉर्मेशन है, D Y by D T. ये कितनी थिकनेस बढ़ रही है D Y by D T, आप इससे निकाल सकते हो, K theta upon rho ice L Y, ठीक है, ओके वेरी गुड। तो ये फॉर्मूला भी आप इजीली निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर वैल्यू पुट करो, ये क्या है, सराउंडिंग टेम्परेचर है भाई, ठीक है, जो थीटा है ये क्या है, सराउंडिंग टेम्परेचर है, टी सराउंडिंग, टी सराउंडिंग, ये क्या है, डेंसिटी ऑफ आइस है, this is the latent heat of fusion of ice, latent heat of fusion of ice, fusion of ice, ये क्या है, जो थिकनेस जम गई है भाई, जितनी थिकनेस जम चुकी है आइस के ऊपर वो, और this is the conductivity of ice, this is conductivity of ice, conductivity of ice, ठीक है, पक्का, हाँ सर पक्का। And this is the rate of ice formation, this is rate of ice formation, rate of ice formation, ठीक है, हाँ सर ठीक है, पक्का जी सर पक्का। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हीट ट्रांसफर, कन्वेक्शन क्या होता है भाई, the process of heat transfer, the process of heat transmission, ये लिक्विड में ज्यादा होती है, प्रोमिनेंट किसमें होती है, लिक्विड में होती है, किसमें होती है, लिक्विड में होती है। चलो सर इसको जब आप ब्लैक से मिटा सकते हो तो आप हमारे लिए ऐसा क्यों करते हो कि आप दो मिनट ये नहीं कर सकते? अरे कर देता हूँ, कर देता हूँ, ये लो, ठीक है, कंप्लेंट तुम लोग ना मुझे कर देते हो, मेरे ऊपर उंगली उठा देते हो, ठीक है। The process of heat transmission in which the particles of the fluid moves in call convection, यहाँ पे बल्क मोशन होता है, क्या होता है, बल्क मोशन होता है। कंडक्शन में क्या होता है, एक एक मॉलिक्यूल अपना, एक पार्टिकल अपनी जगह पे वाइब्रेट करने लगता है, वो अपनी वाइब्रेशन दूसरे को देता है, ऐसे मोड ऑफ हीट ट्रांसफर होता है। यहाँ पर क्या होता है भाई, यहाँ पर पूरे के पूरे मॉलिक्यूल्स बल्क में मोशन करते हैं। जैसे अगर आप पानी गर्म करो, चाय बनाते हो ना, चाय जब बनाते हो चाय पत्ती डालोगे तो चाय पत्ती देखना ऐसे ऊपर आती रहती है, फिर नीचे जाती है, ऊपर आती रहती है, नीचे जाती है, ऊपर आती है, नीचे जाती है। इसको आप बोलते हो कन्वेक्शन, इसको बोलते हैं कन्वेक्शन करंट। ये बल्क मोशन ऑफ मॉलिक्यूल्स होता है। छोटे छोटे मॉलिक्यूल जो चाय की पत्तियां हैं उनको आप क्या मान लो, मॉलिक्यूल्स मान लो, तो ये क्या करते हैं, बल्क मोशन करते हैं। ये मेजरली किसमें होता है, लिक्विड्स में होता है। किसमें होता है, लिक्विड्स में होता है, फ्लूइड्स में होता है, ठीक है ना। चलो रेडिएशन, <clears throat> लिक्विड्स फ्लूइड्स क्या, फ्लूइड्स बोल दो इसको, लिक्विड बोलने की क्या जरूरत थी सर, सीधे क्या बोल दो, फ्लूइड्स बोल दो। किसमें होता है जनरली, ये फ्लूइड्स में होता है। Radiation, the process of transfer of heat from one place to another place without heating the intervening medium is called radiation. मतलब यहाँ पर मीडियम की जरूरत नहीं होती रेडिएशन में।
यहाँ पर अगर कोई बॉडी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में है तो वो क्या करेगी, रेडिएट करेगी अपनी हीट को, और वो क्या पहुंचेगी, सामने वाले तक पहुंच जाएगी, उसको फील हो। जैसे फर्नेस होती है, जब आप कभी सोलर पावर प्लांट में जाओगे, सोलर बोल रहा हूँ सॉरी, थर्मल पावर प्लांट में जाओगे, वहाँ फर्नेस होती है, बॉयलर होता है, उसके पास आप जाओगे ना तो बहुत दूर से आपको समझ में आ जाएगा जहां बॉयलर होता है। जैसे एनटीपीसी का प्लांट है, अगर वो बॉयलर है उस पूरे प्लांट में तो वो पूरे प्लांट का टेम्परेचर पूरे साल भर एवरेज टेम्परेचर 43 44 डिग्री सेल्सियस रहता है। बट आप बाहर जाओगे, एनवायरनमेंट का टेम्परेचर देखोगे तो 30 डिग्री सेल्सियस निकलेगा ठंड में, लेकिन आप जैसे ही जाओगे किसके अंदर, थर्मल पावर प्लांट के अंदर, तो आपको 43 44 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर देखने को मिलेगा। क्यों? Because of radiation, because of radiation. The process of heat transfer from one place to another place without heating the intervening medium is called radiation. ठीक है, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, interaction of radiation with matter. अब समझ लो कि आप कोई मैटर है, मैटर को आप कुछ हीट सप्लाई करते हो, कुछ एनर्जी सप्लाई करते हो या रेडिएशन सप्लाई करते हो, तो वो मैटर क्या करता है भाई, कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है, कुछ रिफ्लेक्ट कर लेता है और कुछ रिफ्रैक्ट कर देता है। कुछ एब्जॉर्ब कर लेगा, कुछ रिफ्लेक्ट कर देगा और कुछ ट्रांसमिट कर देगा, ठीक है ना। तो आप ये देखिए Q A is the energy absorbed है और क्यू क्या है, जो एनर्जी दी गई है किसी मैटर को। क्यू आर क्या है, जो एनर्जी आपने रिफ्लेक्ट कर दी है, और क्यू क्या है, जो आपने एनर्जी दी थी। और क्यू टी क्या है, जो ट्रांसमिट, जो क्या कर दी गई है, ट्रांसमिट कर दी गई है एनर्जी, और क्यू क्या है, जो एनर्जी सप्लाई कर दी गई थी। इस रेशो के सम क्या होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है ना। ये कहलाता है आपका एब्जॉर्प्टेंस, ये कहलाता है रिफ्लेक्टेंस और ये कहलाता है ट्रांसमिटेंस। तीनों का सम किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है ना। ए की वैल्यू किसके किसके बीच में होती है भाई, ए की वैल्यू हो सकती है जीरो से वन के बीच में, रिफ्लेक्टेंस की वैल्यू किसके किसके बीच में हो सकती है, जीरो से वन के बीच में, और ट्रांसमिटेंस की वैल्यू किसके किसके बीच में हो सकती है, जीरो से वन के बीच में, ठीक है। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। परफेक्टली ब्लैक बॉडी क्या होती है? Perfectly black body is the one which completely absorb. देखो परफेक्टली ब्लैक बॉडी ऐसी है जो सब कुछ खा जाती है, सब कुछ एमिट कर देती है। मतलब किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर अगर आप देखोगे तो वो बॉडी जो सबसे ज्यादा रेडिएशन एमिट करे और हर वेवलेंथ के एमिट करे वो कहलाती है ब्लैक बॉडी, है ना। और ऐसे ही वो बॉडी जो आने वाले सारे रेडिएशंस को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले वो कहलाती है ब्लैक बॉडी, ठीक है। A perfectly black body is the one which completely absorbs all the radiations of all the wavelengths that are incident on it, thus absorbing power of perfectly black body is 1. Absorbing power, absorb क्या करती है, देखो जैसे Q A upon Q देख रहे हो आप, तो ब्लैक बॉडी के लिए Q A is equals to Q हो जाता है। आई बात समझ में? वो कुछ भी रिफ्लेक्ट नहीं करती, कुछ भी ट्रांसमिट नहीं करती, सब कुछ अपने अंदर समा लेती है। कौन? ब्लैक बॉडी। कौन? ब्लैक बॉडी। कौन? ब्लैक बॉडी। चलिए, when perfectly black body is heated to a suitable high temperature it emits radiation of all possible wavelengths. यही मैंने आपको बताया था कि ये एमिट करती है हर पॉसिबल वेवलेंथ की radiation. Temperature of the sun is very high, 6000 Kelvin, it emits all the possible radiation, so it is an example of black body, ठीक है ना। For a perfectly black body A is equals to 1, absorptance is 1, reflectance and transmittance is equals to 0, ठीक है। फॉर अ परफेक्ट रिफ्लेक्टर, अगर कोई परफेक्ट रिफ्लेक्टर है बॉडी तो उसके लिए रिफ्लेक्टेंस जो होता है वो 1 हो जाता है, बाकी चीजें ये हो जाती है जीरो के बराबर, ठीक है। For a perfect transmitter, transmittance जो होता है वो वन हो जाता है, बाकी चीजें क्या हो जाती हैं, जीरो हो जाती हैं, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। एमिसिव पावर, एमिसिव पावर क्या होती है भाई? जो एनर्जी एमिट एमिट कर रहे हो आप, है ना। Total emissive power of a given surface at a given temperature is defined as the total amount of radiant energy emitted per unit surface area per unit time by the body. इसको आप एमिसिव पावर बोलते हो। कोई बॉडी है, ये कोई बॉडी है, है ना, मान लीजिए Q amount of energy radiate कर रही है, तो ये amount of radiation per unit area per unit time जो होता है, इसको आप क्या बोलते हो, एमिसिव पावर बोलते हो। क्या बोलते हो, एमिसिव पावर बोलते हो। <coughs> आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। इसकी यूनिट क्या होगी, वाट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, वेरी गुड। ये लिखा हुआ है watt per metre square. Emissive power of a surface depends upon the nature of the surface and its temperature. कितना टेम्परेचर है और सरफेस का नेचर कैसा है उस पर एमिसिव पावर डिपेंड करती है। Emissivity of a body at a given temperature is defined as the ratio of total emissive power of the black body to the total emissive power of the perfectly black body. अच्छा, ऑफ अ बॉडी होगा, है ना, of a body. Emissive emissivity, Emissivity is the ratio of emissive power of a body to the total emissive power of a perfectly black body. ये क्या कहलाती है, एमिसिविटी कहलाती है। Emissivity is the emissive power of a body upon emissive power of a black body. इसको आप क्या बोलते हो, एमिसिव एमिसिविटी बोलते हो। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है। अच्छा, इसने ऐसे लिखा हुआ है तो आप ऐसे मान लो, लेकिन मैं ऐसे समझता हूँ तो मैं ऐसे बताता हूँ। लो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से हटा देता हूँ। ऐसे भी कर सकते हो, चलो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आप बोलोगे हर जगह चेंज करना पड़ेगा, तो बेटर है कि आप इसको ऐसे ही देख लो, है ना। कैसे सर, कैसे देख लें कि epsilon is equals to, this is emissivity, this is the emissive power of a body, random body, कोई भी रैंडम बॉडी उसकी emissive power divided by emissive power of a black body. Capital E stands for emissive power of a black body. इसके रेशियो को आप एमिसिविटी बोलते हो, ठीक है ना। A perfectly black body is also the perfect emitter, it emits radiation of all possible wavelengths at at that temperature. बता चुका हूं ये हम आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। एब्जॉर्प्टिव पावर, अभी आपको बताया कि जितनी एनर्जी आपको मिले टोटल, उसमें से आपने कितनी एब्जॉर्ब कर ली, इसके रेशियो को हम क्या बोलते हैं, absorptive power. The ratio of radiant energy absorbed, ठीक है ना, by a surface in a given time to the total radiation radiant energy incident on the surface is in the same time is called absorptive power, is nothing but absorptive power. चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। किरचॉफ्स लॉ ऑफ रेडिएशन। मान लीजिए भाई एक बॉडी है, एक बॉडी है आपके पास x, ठीक है ना, एक बॉडी है आपके पास m, ठीक है ना। तो हम बोलेंगे कि इस बॉडी की जो एमिसिव पावर है, इस बॉडी की जो एमिसिव पावर है डिवाइड बाय इस बॉडी की जो एब्जॉर्प्टिव पावर है, इसका जो रेशो होगा वो बराबर होगा किसी एम बॉडी की emissive power upon M body की एब्जॉर्प्टिव पावर के बराबर। क्या बोला मैंने?
मैंने ये बोला कि एक्स बॉडी है, इसकी जो emissive power upon absorptive power का रेशो है वो बराबर होगा किसी एम बॉडी की emissive power upon absorptive power के रेशो के। अच्छा, और ये रेशो हमने देखा कि ये किसके बराबर आता है, emissive power of black body के बराबर आता है। This is the Kirchhoff's law, this is the Kirchhoff's law. ठीक है, पक्का? हाँ सर पक्का। चलो, तो Kirchhoff's law implies that it's good, that a good absorber is a good emitter too. ठीक है, ऑब्वियस सी बात है यार कि कोई अगर बॉडी जितनी ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा जिस टाइप की रेडिएशन, उसी को तो ज्यादा एमिट करेगा ना। मान लो मैं एक बॉडी हूं, मैंने येलो कलर की वेवलेंथ को सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब किया, तो जब मेरा टेम्परेचर बढ़ाया जाएगा तो मैं कोशिश करूंगा कि वही येलो कलर की वेवलेंथ में सबसे ज्यादा एमिट करूं। तो किरचॉफ्स भाई साहब यही बोलते हैं कि जो बॉडी जितना अच्छा एब्जॉर्ब करती है वही बॉडी उतना अच्छा एमिट भी करती है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। स्टीफेंस लॉ सबसे बेसिक लॉ है, सबसे आराम से पढ़ने वाला लॉ है कि emissive power of body is directly proportional to the fourth power of its absolute temperature. ये जो टी है ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर है केल्विन में, एब्सोल्यूट टेम्परेचर मतलब केल्विन में वैल्यू। आई बात समझ में? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हैं तो यहाँ सिग्मा लग जाता है, sigma is the Stefan Boltzmann constant जिसकी वैल्यू होती है 5.67 10 पर माइनस एट वाट पर मीटर स्क्वायर केल्विन की पावर माइनस फोर। ठीक है ना। For a body whose emissivity is epsilon, Stefan's law is modified as emissive power of a body is, emissive power अगर आप किसी को रैंडम बॉडी का निकालना चाहते हो तो एमिसिविटी एमिसिविटी मल्टीप्लाई कर दो sigma into T to the power four से, तो ये किसी रैंडम बॉडी की क्या निकल आएगी, एमिसिव पावर, रैंडम बॉडी की एमिसिव पावर, बॉडी की एमिसिव एमिसिव पावर। ठीक है, ओके सर, ओके, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। चलिए, if a body at temperature T is surrounding by another body, अब एक बॉडी है उसके बाद आसपास एक बॉडी और रखी हुई है, सराउंडिंग है, तो भाई ये भी रेडिएट करेगी उस पर एनर्जी, वो भी रेडिएट करेगी इस पर एनर्जी, तो यहाँ पर जो टी की पावर फोर है वो टी वन की पावर फोर माइनस टी टू की पावर फोर हो जाएगा। ठीक है ना, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ दो के बीच में क्या हो रहा है, एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है, रेडिएशन हो रहा है, एक बॉडी दूसरे पर रेडिएट कर रही है, दूसरी बॉडी बॉडी पहले पर रेडिएट कर रही है, तो नेट एनर्जी कितनी रेडिएट हुई है वो आप इससे निकाल सकते हो। ठीक है, okay sir, Newton's law of cooling. According to the Newton's law of cooling, rate of cooling of a body is directly proportional to the temperature difference between the body and the surrounding. The law holds good only for small temperature difference. पहली बात तो ये जो लॉ है ये स्मॉल टेम्परेचर डिफरेंस के लिए है, और दूसरी बात यह है कि जब आपकी कोई बॉडी ठंडी होती है तो वो डिपेंड करता है बॉडी के टेम्परेचर और सराउंडिंग टेम्परेचर के डिफरेंस के बीच में। अगर बॉडी ठंडी होती जाएगी तो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर कम होता जाएगा। कुल मिलाकर बात यह है क्या कि अगर मान लो कोई बॉडी है, मान लीजिए चाय है, चाय का कप है, है ना, ये चाय का कप मान लीजिए अगर 80 डिग्री सेल्सियस पर है, है ना, और सराउंडिंग का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस पर है, तो अभी रेट और रेट ऑफ हीट ट्रांसफर ज्यादा रहेगा क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस 60 डिग्री सेल्सियस का है। मान लीजिए अब चाय का कप जो है वो आ गया है 30 डिग्री सेल्सियस पर, या मान लीजिए 40 डिग्री सेल्सियस पर आ गया है, और अभी सराउंडिंग का टेम्परेचर है 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, तो अब जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर है वो क्या होगा, इसके कंपेरिजन में कम हो जाएगा। मान लीजिए अगर ये दो डंडी है तो ये एक डंडी हो जाएगा।
आई मेरी बात समझ? रेट ऑफ हीट ट्रांसफर अभी भी होगा, लेकिन पहले जितना हो रहा था उस रेट से अब नहीं, अभी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस जो है वो क्या है, बॉडी का टेम्परेचर डिफरेंस माइनस सराउंडिंग का टेम्परेचर डिफरेंस, ये है 60 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर डेल्टा टी कितना है, 40 माइनस 20 यानी कि 20 डिग्री सेल्सियस, है ना। तो यहाँ रेट ऑफ हीट ट्रांसफर कम हो गया। अब मान लीजिए ऐसा हो जाए कि ये जो कप है चाय का, ये जो चाय का कप है, इसका टेम्परेचर हो जाए, किशोरी कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए, 25 डिग्री सेल्सियस हो जाए, है ना। सराउंडिंग का टेम्परेचर है 20 डिग्री सेल्सियस, तो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर अब मैं तो बोलूंगा भाई इसका भी आधा हो जाएगा। एकदम छोटी सी डंडी बनाता हूं मैं, एकदम छोटा सा arrow, rate of heat transfer और कम हो जाएगा। है अभी भी रेट ऑफ हीट ट्रांसफर है, क्यों? क्योंकि अभी अभी भी टेम्परेचर डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है, और वो क्या है भाई, 25 माइनस ट्वेंटी यानी कि 5 डिग्री सेल्सियस का। रेट ऑफ हीट ट्रांसफर यहां सबसे ज्यादा है, फिर कम है, फिर और कम है। तो rate of heat transfer is directly proportional to the temperature difference between the surrounding and the body, body and the surrounding, ऐसा मान लो। तो यहां पर minus D T by D T क्यों लिखा है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफर है, ये rate rate of temperature change है, टेम्परेचर किस रेट से गिर रहा है, टेम्परेचर किस रेट से गिर रहा है, माइनस साइन वही लगा है, ठंडी हो रही है ना बॉडी, ठीक है। It depend is directly proportional to T minus T naught, proportionality sign हटाया, के लगाया, टी क्या है बॉडी का टेम्परेचर, टी नॉट क्या है सराउंडिंग का टेम्परेचर। आई मेरी बात समझ में? तो अब लगता है कि भाई बॉडी का टेम्परेचर लगातार बदल रहा है, तो बॉडी का टेम्परेचर क्या ले, तो हम इसका एवरेज लेते हैं। जैसे 80 हुआ फिर 40 हुआ, तो हम 80 के बाद 25 हुआ मान लो, तो हम 80 और 25 को ऐड करके उसका एवरेज वैल्यू लेते हैं कि इस एवरेज टेम्परेचर से लगातार हीट ट्रांसफर हो रहा है। एवरेज देखो, क्योंकि टेम्परेचर तो लगातार टाइम के साथ बदल रहा है ना, तो हम कौन सा टेम्परेचर सेलेक्ट करें यहाँ बॉडी के टेम्परेचर के लिए? लगातार बॉडी का टेम्परेचर बदल रहा है तो हम क्या ले लेते हैं, एवरेज वैल्यू ले लेते हैं। तो T one plus T two by two कर लेते हैं, और ये क्या होता है सराउंडिंग का टेम्परेचर। बस यही होता है आपका न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। पक्का जी सर, बहुत बढ़िया। क्वेश्चंस अगर मिलेंगे तो हम उसको करके वहां न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग को समझेंगे। अब आ गया है भाई वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, कुछ नहीं होता। According to Wien's law the product of wavelength corresponding to maximum intensity of radiation and temperature of the body is nothing but constant. ठीक है, तो lambda into lambda m into T, absolute होना चाहिए टेम्परेचर, क्या होना चाहिए, एब्सोल्यूट होना चाहिए केल्विन में, इज नथिंग बट कांस्टेंट, है ना। इस कांस्टेंट को बी से बोला जाता है, वीन्स कांस्टेंट कहलाता है। क्या कहलाता है, वीन्स का कांस्टेंट कहलाता है, जिसकी वैल्यू होती है 2.89 into ten to power minus three metre kelvin. ठीक है, क्या बोला गया है भाई, आप ग्राफ प्लॉट करते हो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन और वेवलेंथ के बीच में, आप देखते हो कि जितने ज्यादा टेम्परेचर आप बढ़ाओगे बॉडी का, जितना ज्यादा आप टेम्परेचर बढ़ाओगे बॉडी का, बॉडी के अंदर से जो सबसे ज्यादा नंबर ऑफ में रेडिएशन निकलेगी ना, वो कम वेवलेंथ की होती जाएगी, उसकी वेवलेंथ क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। देखो शिफ्ट हो रहा है ना ग्राफ, क्या हो रहा है ग्राफ इधर शिफ्ट हो रहा है। आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो ग्राफ कहाँ हो रहा है, शिफ्ट इधर हो रहा है। मतलब जितना ज्यादा टेम्परेचर आप बॉडी को बढ़ाओगे, उससे निकलने वाली सबसे ज्यादा नंबर ऑफ रेडिएशन की जो वेवलेंथ होगी वो कम, छोटी होती जाएगी, उसकी वेवलेंथ क्या होती जाएगी, छोटी होती जाएगी, है ना। चलो, तो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन का मतलब होता है कितने नंबर में रेडिएशन निकली, है ना। तो लैम्डा मैक्स हम उसी चीज को बोल देते हैं कि किस पर्टिकुलर वेवलेंथ की सबसे ज्यादा नंबर ऑफ रेडिएशंस निकली है।
समझ रहे हो? सबसे ज्यादा नंबर ऑफ रेडिएशन किसी पर्टिकुलर वेवलेंथ की अगर निकलेगी तो हम उसको लैम्डा मैक्स बोल देते हैं। ये हमारा लैम्डा मैक्स है, ठीक है ना। Lambda max into T is equals to constant. This is Wien's displacement law. Displacement क्या हो रहा है? ग्राफ इधर डिस्प्लेस होता जा रहा है। जितना ज्यादा बॉडी का टेम्परेचर, उससे ज्यादा उसमें से सबसे ज्यादा नंबर में निकलने वाली जो रेडिएशंस होंगी वो छोटी वेवलेंथ की होगी। आई मेरी बात समझ में? देखो ऐसा लिखो इसको कि अगर टी थ्री सबसे बड़ा है, टी टू उससे छोटा है, टी वन सबसे छोटा है, तो हम बोलेंगे कि सबसे बड़ी वेवलेंथ जो होगी, सबसे बड़ी वेवलेंथ किसकी होगी भाई? जब आप टेम्परेचर वन पे निकाल रहे हो उससे छोटी होगी, उससे कम नंबर में निकलने वाली ये होगी, और फिर सबसे कम होगी ये। ठीक है, ओके, हाँ सर ओके, पक्का हंड्रेड परसेंट जी sir. This is Wien's displacement law. अब ग्रीन हाउस इफेक्ट तो सबको पता है क्या होता है। The carbon dioxide concentration in the atmosphere has increase which may be attributed to the increase in the temperature of the atmosphere. This effect is known as green house effect. चलिए इसी के साथ हमारी थ्योरी होती है खत्म। अब बढ़ते हैं हम अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर। पहला क्वेश्चन क्या है, आओ देखते हैं। अरे चेंज हो जा। हाँ, A clock with a metal pendulum beating seconds keep uh, keeps correct time at 0 degree Celsius. If it loses 12.5 second a day at 25 degree Celsius, the coefficient of linear expansion. देखो वही फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया था, delta T by T is equals to 1 by 2 alpha into delta theta. आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है। यहाँ पर बोल रहा है कि 25 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर डिफरेंस है 0 डिग्री सेल्सियस अगर आप देखोगे तो, तो हमको क्या निकालना है भाई? डेल्टा टी बाय टी। नहीं, डेल्टा टी बाय टी नहीं निकालना, अल्फा निकालना है। अच्छा ठीक है, अगर अल्फा निकालना है तो फिर डेल्टा टी बाय टी दिया होगा। क्या बोला है? 12.5 सेकंड का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है टाइम में, एक दिन में, एक पूरे दिन में 12.5 सेकंड का लॉस हो रहा है। मतलब डेल्टा टी आपको दिया है 12.5 सेकंड और टी कितना दिया है एक दिन में। एक दिन में कितने सेकंड होते हैं भाई? 86,400 सेकंड्स, है ना। Is equals to one by two, alpha की वैल्यू निकालनी है और टेम्परेचर डिफरेंस आपको दिया है 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, एक पॉइंट हटा लो यहाँ से जीरो लगा दो तो ये हो जाएगा 125 into two, one twenty five into two divided by eight six four zero, eight six four zero zero zero, तीन जीरो ना, ठीक है, इंटू ट्वेंटी फाइव। अब आप देखो कि एक one twenty five into two कितना होगा, ढाई सौ होगा क्या? <clears throat> अरे ढाई सौ होगा क्या? हाँ सर बिल्कुल ढाई सौ होगा। तो क्यों ना मैं एक जीरो यहाँ से उधार ले लूं, एक जीरो मैं यहाँ से उधार ले लेता हूँ, ये हो जाएगा टू फिफ्टी, हो जाएगा eight six four double zero into two fifty, है ना। ये टू फिफ्टी टू फिफ्टी कट जाएगा, अल्फा की वैल्यू आ जाएगी one upon eighty six thousand four hundred, one upon eighty six thousand four hundred. Answer आ गया, बहुत बढ़िया आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। दो gram of steam, next question है टू ग्राम, ओ हो हो ये क्या कर लिया मैंने, two gram of steam condenses, पता नहीं मेरे को क्या हो रहा है, ये क्या हो गया है। Two gram of steam condenses when passed through 40 gram of water initially at 25 degree Celsius. Okay, the condensation of steam raises the temperature of water to 54.3 degree Celsius. अच्छा, what is the latent heat of steam? अच्छा, दो ग्राम की स्टीम है, देखो टू ग्राम की क्या है भाई, स्टीम है।
दो ग्राम की स्टीम है, है ना। स्टीम किस टेम्परेचर पर होगी? 100 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है ना। It passes through 40 gram of water initially at 25 degree Celsius. इसको आप जैसे ही 40 ग्राम ऑफ वाटर से मिलाओगे तो क्या होगा भैया, 100 ग्राम सेल्सियस की जो स्टीम है वो किसमें चेंज हो जाएगी? वो चेंज हो जाएगी 100, 100, 100 डिग्री सेल्सियस की स्टीम में। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई, बिल्कुल आ गई। मतलब ये जो 2 ग्राम की स्टीम है, ये जो पहले 100 डिग्री सेल्सियस की थी, ये अब 100, ये क्या होगा, ये 100 डिग्री सेल्सियस के वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी। सॉरी, किसमें कन्वर्ट हो जाएगी? 100 डिग्री सेल्सियस के वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या हुआ होगा भैया, क्या हुआ होगा, इसने लेटेंट हीट रिलीज की होगी, है ना, latent heat of vaporisation into mass release किया होगा। तो हम बोल सकते हैं M into latent heat, M into latent heat, ठीक है। और ये बोल रही है व्हेन अब बोल रहा है क्वेश्चन, मतलब when pass through 40 gram of water initially at 25 degree Celsius, ठीक है, जो वाटर है वो इनिशियली 25 डिग्री सेल्सियस पे है। Condensation of steam raises the temperature of water to 54.3 degree Celsius, 54.4 degree, uh, 3 degree Celsius, ठीक है। तो 25 डिग्री सेल्सियस से रेज होकर टेम्परेचर कहां पहुंच जा रहा है वाटर का, 54.3 डिग्री सेल्सियस पहुंच जा रहा है। आई बात समझ में? हाँ सर, ठीक है, ओके। तो हम यहां क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे भाई हो क्या रहा है कुल मिलाकर, पहले ये समझो। 2 ग्राम की स्टीम है, कंडेंस हो रही है, जब उसको पास किया जा रहा है 40 ग्राम ऑफ वाटर, ठीक है। तो हमारे पास 40 ग्राम दिया है मास ऑफ वाटर, ठीक है ना। वाटर का इनिशियल टेम्परेचर दिया हुआ है 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। वाटर का final temperature raises the temperature of water, final temperature कितना दिया हुआ है, 53 पॉइंट नहीं 54.3 डिग्री सेल्सियस, 54.3 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। What is the latent heat of steam, ठीक है, बात करेंगे आगे। ये तो हो गई भाई सारी बातें किसकी, किसकी बातें हो गई, ये सारी की सारी वाटर की बात हो गई। अब जरा बात करें किसकी, स्टीम की। स्टीम पहले क्या है, 2 ग्राम की है, 2 ग्राम की स्टीम कंडेंस हो रही है, वाटर बन रही है, है ना। 2 ग्राम की स्टीम है 100 डिग्री सेल्सियस पर, ये क्या 2 ग्राम का वाटर बन रही है, 2 ग्राम का वाटर बनेगी 100 डिग्री सेल्सियस पर। तो ये क्या करेगी भाई, हीट रिलीज करेगी। क्या करेगी, हीट रिलीज करेगी। हम्म, हाँ कि ना, हाँ सर, चलो। तो ये कितना हो जाएगा, mass into latent heat plus, अब ये 100 ग्राम सेल्सियस का जो वाटर है ये कहां पहुंच रहा है, 54.3 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच रहा है। कितने में पहुंच रहा है, 54.3 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच रहा है। तो ये मास कितना है भाई, 2 ही ग्राम का है, है ना, ये 2 ग्राम वाटर बना है, इंटू इसकी लेटेंट हीट नहीं होगी, इसकी स्पेसिफिक हीट होगी, specific heat of water into कितना टेम्परेचर था, 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर, ये पहुंचेगा किस पे, 54.3 पे पहुंचेगा, ठीक है।
क्लियर है? ये हो गया भैया स्टीम, स्टीम का पार्ट। स्टीम पहले पानी बनी, स्टीम पहले 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर बनी, 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर 100 से कहां आ रहा है, 54.3 आ रहा है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, 40 ग्राम ऑफ वाटर है, 40 ग्राम ऑफ वाटर है जिसकी स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर हमें यहाँ लेनी पड़ेगी इनटू इसका टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से कितना बढ़ गया है, 54.3 हो गया, माइनस 25। सही लिखा है क्या? हाँ सर बिल्कुल सही लिखा है। बस वैल्यू पुट करो, लेटेंट हीट की वैल्यू यहाँ से निकलेगी। मास 2 ग्राम है, लेटेंट हीट हमें निकालना है। मास 2 ग्राम है, specific heat of water calorie में होता है 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस या kelvin into hundred minus fifty four point three, hundred minus fifty four point three is equals to forty into ये कितना होगा specific heat of water 1 calorie per gram degree Celsius 54.3 minus 25। ठीक है ना। अब मुझे दिख रहा है भाई कि ये वैल्यू है, ये वैल्यू में वैल्यू माइनस हो जाएगी, 100 माइनस 54.3, 100 माइनस 54.3। अच्छी सी वैल्यू दे देते तो बढ़िया रहता, लेकिन नहीं, क्यों करेंगे ऐसा, करना नहीं चाहते ना वो। 10 में से 3 गए 7 बचा, 9 में से 4 गए 3 बचा, 9 में से 5 गए 4 बचा, कितना आ गया 43.7। ठीक है ना, इससे भी माइनस कर लो भाई, 54.3 माइनस 25.0, तीन को 3 रखा, 14 में से 5 गए 9 5 14, 4 में से 2 गए 2 बचा। ठीक है, ओके सर। तो यहाँ पर वैल्यू लिखते हैं भाई, two into L, two into L plus two one ज़ा टू, हंड्रेड माइनस 54.3 यानी कितना आ गया 43.7 is equals to forty into कितना आया है 29.3, 29.3। ठीक है, चलो इसको माइनस करते हैं और एल की वैल्यू निकालते हैं। आओ कॉपी कर लेता हूँ इसको मैं। अरे अरे कहाँ चले गया बेटा, कहाँ चले गया बेटा, हाँ आ जाओ। अब मैं इसको करता हूँ यहाँ से ख़त्म, खल्लास ख़त्म, फिनिश। इधर से उठा लेता हूँ मैं वैल्यू सारी। आओ हम्म कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। Two L, two L plus forty twenty nine point three, ये पॉइंट हटाया, ये आया नीचे टेन, ये जीरो जीरो काट दिया, तो two ninety three into four, two ninety three into four minus, ये पॉइंट हटाया, नीचे आ जाएगा दस, तो ये कितना हो जाएगा दो पंचे दस, तो four thirty seven, four thirty seven by five. ठीक है, ओके। चलो कितना हुआ, ये कितना हुआ, ये कितना हुआ, चार तिया बारह की दो हासिल आई, नौ चौको छत्तीस और एक सैंतीस की तीन हासिल आई, तीन चार दूनी आठ तीन ग्यारह minus four thirty seven by five. ठीक है, चलो आगे two L is equals to, two L is equals to दो दो पाँच दूनी दस की शून्य हासिल आई, एक पाँच सत्ते पैंतीस और एक छत्तीस की छः हासिल आई, तीन पाँच एकम पाँच तीन आठ और पाँच एकम पाँच, five eight six zero minus four three seven divide by five.
अरे दादा रे, तो एल कितना आएगा भाई, five eight six zero, five eight six zero minus four thirty seven, दस में से सात गए, दस में से सात गए तीन बचा, पाँच में से तीन गए दो बचा, आठ में से चार गए चार बचा, five four two three, five four two three, चलो five four two three, five four two three divide by पाँच दूनी दस, तो कितना आ जाएगा, लेटेंट हीट आ रही है five forty two point something, five forty two point three something, है ना। ऑप्शन में देखो क्या है, फाइव फोर्टी है ना, तो आंसर हमारा जाएगा five forty calorie per gram, five forty calorie per gram. चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a black body is at seven twenty seven degree Celsius, if it remains, it remains energy, it emits, sorry, it emits energy at a rate of, अच्छा ठीक है, तो स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ हमने पढ़ा हुआ है कि emissive power is nothing but, emissive power is nothing but black body के लिए सिग्मा इंटू टी की पावर फोर, ठीक है, सिग्मा इंटू, अब यहाँ गलती क्या होगी, बच्चे सीधे सेवन ट्वेंटी सेवन पुट कर देते हैं, जबकि मैंने बताया कि केल्विन में रखना है, तो seven twenty seven plus two seventy three करोगे तो आ जाएगा हज़ार की पावर फोर, तो सिग्मा इंटू थाउजेंड की पावर फोर, ठीक है, कितना आएगा थाउजेंड की पावर फोर, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किससे, थाउजेंड की पावर फोर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is lambda T graph for a perfectly black body, या lambda into T, lambda into T is equals to constant है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। हम देख रहे हैं कि ये X Y is equals to constant का ग्राफ बनेगा, यानी कि ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनेगा, तो आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। चलिए भाई, तो अब चलते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की तरफ। तो ये ए आई पी एम टी दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन है, the value of coefficient of volume expansion of glycerine, gamma की वैल्यू आपको दी गई है five into ten to the power minus four पर केल्विन, ठीक है। The fractional change in density of glycerine for a rise of forty degree Celsius in its temperature is, हमें पता है कि डेल्टा, हमें पता है कि चेंज इन डेंसिटी जो होगी वो क्या होगी, rho naught gamma delta T के बराबर, ठीक है ना। हमें क्या निकालना है, फ्रैक्शनल चेंज, यानी कि delta rho upon rho naught is equal to gamma delta T. Gamma की वैल्यू आपको दी गई है कितनी, five into ten to the power minus four, delta T की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, फोर्टी डिग्री सेल्सियस। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, पाँच चौको बीस, यानी कि दो सौ into ten to the power minus four हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा two into ten to the power minus two, तो आंसर कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू जीरो। बहुत बढ़िया, ये हमने ए I P M T दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन निपटा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा सोचने पे मजबूर करने वाला क्वेश्चन बोलूंगा मैं, सोचने पे मजबूर करने वाला क्वेश्चन बोलूंगा। क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन है two identical bodies are made of a material for which the heat capacity increases with temperature. Heat capacity temperature के साथ इंक्रीज करेगी, मतलब अगर बॉडी का टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उसकी स्पेसिफिक, उसकी हीट कैपेसिटी भी बढ़ेगी। Okay, one of these is at hundred degree Celsius while the other one is at zero degree Celsius. तो ये एक बॉडी है ठीक है ना। मान लीजिए एक कोल्ड बॉडी है और ये एक दूसरी बॉडी है, ये किस पे आइडेंटिकल है ना, ये दूसरी बॉडी है जो हॉट बॉडी है। तो आप ये समझिए कि अगर इसकी हीट कैपेसिटी कैपिटल सी है, है ना, और इसकी हीट कैपेसिटी सॉरी इसकी हीट कैपेसिटी सी सी है, heat capacity of cold body, और इसकी है hot body, heat capacity of hot body, ठीक है ना। तो वो बोल रहा है कि टेम्परेचर के साथ तो क्या बढ़ रही बढ़ रही है, हीट कैपेसिटी बढ़ रही है। मतलब अगर ये 100 डिग्री सेल्सियस पर है और ये 0 डिग्री सेल्सियस पर है तो मुझे बताओ किसकी हीट कैपेसिटी ज़्यादा होगी। ऑब्वियस सी बात है, इसका टेम्परेचर ज़्यादा है और टेम्परेचर के साथ हीट कैपेसिटी बढ़ हीट कैपेसिटी बढ़ रही है, तो सी एच की वैल्यू क्या होगी, सी सी से ज़्यादा होगी। समझ रहे हो कि नहीं? अरे उसने खुद क्वेश्चन में बोला है कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ क्या बढ़ रही है, हीट कैपेसिटी बढ़ रही है, हाँ कि ना। तो अगर ये ज़्यादा टेम्परेचर पर है तो इसकी हीट कैपेसिटी इससे क्या होगी, ज़्यादा होगी। गर्म बॉडी की हीट कैपेसिटी ठंडी बॉडी की हीट कैपेसिटी से ज़्यादा है, ठीक है, बात खत्म। If two bodies are brought in contact then assuming no heat loss the final common temperature is, final common temperature is, मुझे पता है भाई कि जो यहाँ से हीट ये क्या करेगा, लूज करेगा, जो ये रिजेक्ट करेगा वही क्या करने वाला है, गेन करने वाला है। तो हम यहाँ प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री लगाते हैं, फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, आइए। अच्छा, इसमें भी मैंने प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री ही लगाया है भाई। अगर आपको ये लगे कि मैंने ये क्या लगा दिया तो this is principle of calorimetry. अगर आपको ये भी अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो आपका एग्जाम है, आप कैसे एग्जाम के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे भाई अगर आपको यही नहीं समझ में आया मैंने क्या किया है, ठीक है ना। This is principle of calorimetry लिख देता हूँ भाई मैं, <clears throat> this is principle of calorimetry, principle of calorimetry. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन पे जो हम कर रहे थे। कहाँ गया, ये कर रहे थे क्या? नहीं, ये कर रहे थे, हाँ। तो हमने बोला भाई प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री से हम ये बोल सकते हैं कि जितना इसने हीट लूज किया होगा इसने उतना हीट गेन किया होगा। चलिए भाई, तो इसकी heat capacity C C into delta T. मान लीजिए इसका टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस है, अगर ये कॉन्टैक्ट में आएंगे तो मान लीजिए कि इनने कोई थीटा टेम्परेचर अचीव किया। अरे भाई ये आएंगे एकदम कॉन्टैक्ट में तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, इसका गिरेगा, इसका टेम्परेचर बढ़ के मान लो थीटा हो गया, इसका गिर के थीटा हो गया, तो कॉमन टेम्परेचर क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। तो मैं लिखूंगा इसको theta minus zero is equal to specific heat capacity of, specific नहीं, heat capacity of hot body, ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस थीटा, क्या हो जाएगा, हंड्रेड माइनस थीटा। क्लियर है? चलिए अब देखो ध्यान से देखना, C C into theta is equal to C H into hundred minus C H into theta. इसको इधर लेकर आओ तो C C theta plus C H theta is equal to hundred C H, ठीक है ना। थीटा कॉमन निकला तो क्या बचा, C C plus C H is equal to hundred C H.
ठीक, तो यहां से थीटा की वैल्यू कितनी निकल कर आने लगी, थीटा की वैल्यू आने लग गई 100 C H divided by C C plus C H. इससे थीटा की वैल्यू हम और ज़्यादा सिंप्लीफाई करें तो 100 अपॉन, इसको नीचे ले आओ तो आप बोल सकते हो it is nothing but 1 plus C C by C H, बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बस अगर आप ये समझ गए तो हमारा क्वेश्चन यहाँ सॉल्व हो चुका है, हमारा क्वेश्चन यहाँ सॉल्व हो चुका है। Are you sure sir? अरे हाँ भाई, देखो समझना कोशिश कोशिश करना मैं जो आपको समझाऊं। सी सी बाय सी एच ये जो रेशो है, सी सी बाय सी एच ये जो रेशो है, इसको मैं क्या करता हूँ भाई, कॉपी कर लेता हूँ, है ना, दूसरी वाली स्लाइड में समझेंगे। आओ, सी सी बाय सी एच इस रेशो को देखो, ये रेशो किसके बराबर होगा, वन से ज्यादा होगा कि वन से कम होगा, मुझे बताओ। ये जो सी सी बाय सी एच का रेशो है ये लेस देन वन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि जो सी एच है वो ऑब्वियस सी बात है कि सी सी से बड़ा है, तो C H C S by C C C S by C C by C H का जो रेशो है वो वन से कम आ रहा है क्या? हाँ कि ना? टंग ट्विस्टर हो गया मेरे लिए, क्यों? ये C C by C H, C C by C H इसका जो रेशो है ये वन से कम आ रहा है। इसका मतलब ये है कि theta is equals to hundred upon <clears throat> जो जो भी वैल्यू नीचे आने वाली है वो दो से तो कम आने वाली है, जो भी वैल्यू आने वाली है वो दो से तो कम आने वाली है। अगर वैल्यू दो से कम आने वाली है तो जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आंसर पचास से तो ऊपर आएगा, आंसर पचास से तो ऊपर आने वाला है, मतलब जो थीटा की वैल्यू है वो ग्रेटर देन फिफ्टी होने वाली है, ये बात तो गारंटीड है। समझे कि नहीं समझे? ऑप्शन में चेक करो, मोर देन फिफ्टी है, देखो मोर देन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस। कुछ भी नहीं किया है हमने भाई, जैसा जैसा उसने बोला था मैंने वैसी वैसी चीजें मानी, प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री लगाया, जितनी हीट छोड़ी है उतनी हीट गेन की गई है और उससे हमने ये वैल्यू निकाली। हम जानते हैं कि ये रेशो कभी भी वन से बड़ा नहीं हो सकता क्योंकि नीचे जो डिनोमिनेटर है सी एच जो है वो सी सी से बड़ा है। तो इसका मतलब ये है कि जो डिवाइड होने वाली वैल्यू है जिससे हम डिवाइड करेंगे वो दो से कम होने वाली है, तो फाइनल आंसर पचास तो हो ही नहीं सकता, पचास के ऊपर ही होगा। चलिए बहुत बढ़िया, next question. A piece of ice falls from a height h so that it melts completely. Okay. Only one quarter of the heat produced is absorbed by the ice and all the energy of ice gets converted into heat during its fall. The value of h. अरे बहुत आसान क्वेश्चन भैया, पोटें जब ऊपर से नीचे गिरेगा तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी कम होगी भाई, इतनी हो जाएगी mgh। अरे भैया ऊपर इस साइड पर है, नीचे गिर रहा है तो इतनी पोटेंशियल एनर्जी चेंज होगी ना। हाँ सर ठीक है, लेकिन इसका वन फोर्थ ही क्या हो रहा है, आइस को मेल्ट करने के काम आ रहा है, खत्म बात। इसका वन फोर्थ ही जो है वो आइस को मेल्ट करने का काम आ रहा है, तो यहाँ फेज चेंज प्रोसेस इन्वॉल्व है, ठीक है। तो एम से मैंने एम काट दिया, जी की वैल्यू आपको दस दे दी है, दस न्यूटन पर केजी दे दी है, ठीक है ना। एच की वैल्यू आपको निकालनी है, फोर आप उधर ले गए, फोर इंटू एल, एल की वैल्यू आपको दी गई है कितनी, three point four into ten to power five joule per K G into three point four into ten to the power five K G, ठीक है ना। तो एच की वैल्यू आप निकालोगे कितनी आ जाएगी, four into three point four into ten to the power five divided by divided by ten divided by ten.
ठीक है, ये पॉइंट लगाया, हटाया, जीरो हो गया, कितना आ जाएगा भाई, चौंतीस इंटू चार, थर्टी फोर इंटू फोर, चार चौको सोलह की छः हासिल है, एक चार दिया बारह और एक तेरह, वन थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा one thirty six into ten to the power two है, ऊपर जाएगा माइनस हो जाएगा, ten to the power three आ जाएगा, ten to the power three कितना हो जाएगा मीटर, यानी कि वन थर्टी सिक्स किलोमीटर। कितना आ गया, वन थर्टी सिक्स किलोमीटर। क्लियर है? चलो भाई, तो नीट 2016 का क्वेश्चन आपने ध्वस्त कर दिया, इससे पहले भी आपने नीट 2016 का क्वेश्चन ध्वस्त किया है। Next, in a steady state the temperature at the end A and B of 20 centimetre long rod is this this this, the temperature of point nine nine centimetre from A is. आइए समझेंगे इस क्वेश्चन को। एक रॉड है, रॉड के इस एंड पे टेम्परेचर दिया हुआ है 100 डिग्री सेल्सियस, इस एंड पे टेम्परेचर दिया हुआ है कितना, 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी दी है आपको, टोटल 20 सेंटीमीटर दी गई है, ठीक है ना। हमसे पूछ रहा है कि हमको ट्वेंटी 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 सेंटीमीटर से मतलब नहीं है, हमको तो 9 सेंटीमीटर पे बता दो, हमको तो 9 सेंटीमीटर यहाँ कहीं, यहाँ है ना, x is equals to nine centimetre पे बताओ कि टेम्परेचर कितना होगा, यही पूछ रहा है, हाँ यही पूछ रहा है। तो यार हम इतना जान गए हैं कि स्टेडी स्टेट कंडीशन है। क्या स्टेडी स्टेट कंडीशन है कि भाई जितनी हीट यहां से एंटर होगी उतनी ही हीट हीट का रेट यहां से होगा, उतना ही हीट का रेट यहां से होगा। हीट ट्रांसफर रेट जितना यहां से होगा उतना ही हीट ट्रांसफर रेट यहां से होगा, उतना ही हीट ट्रांसफर रेट यहां से होने वाला है, ठीक है ना। चलो तो हम बोलते हैं, ध्यान से सुनना, 100 और 0 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर डिफरेंस पर जो हीट ट्रांसफर हो रहा है वही हीट ट्रांसफर 100 और टी टेम्परेचर डिफरेंस पर हमको मिलेगा। जितना टेम्परेचर जितना हीट ट्रांसफर रेट हमको 100 और 0 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर डिफरेंस पर मिल रहा है उतना ही हीट ट्रांसफर रेट हमें 100 और टी टेम्परेचर डिफरेंस पर मिलेगा। मैंने कहा ठीक है, तो हम लेंगे यार Q dot is equal to Q dot, ये बात तो आपको पता है, आई मेरी बात समझ में? हाँ, तो यहाँ पर देखो कितना, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हीट ट्रांसफर रेट हुआ है, देखो भैया delta T, delta T is hundred minus zero, hundred minus zero है ना। जब आप सीधे सीधे क्या लगा दो यार, लॉ ही लगा दो, सीधे सीधा फॉर्मूला ही लगा दो। लो पेन थोड़ा सा मोटा हो जाओ, हाँ भाई, तो फॉर्मूला क्या लगेगा, K into A into temperature difference is hundred minus zero, और इनके बीच की लेंथ कितनी है, 20 सेंटीमीटर, है ना। इससे क्या बन रहा है, हीट ट्रांसफर रेट बन रहा है, है ना। सिमिलरली अब मैं देखना चाहता हूं इसके और इसके बीच में कितना हीट ट्रांसफर रेट हुआ है, वो सेम होने वाला है, मुझे पता है, इसलिए मैंने पहले से इक्वल टू साइन लगा दिया है। तो के ए इंटू अब कितना टेम्परेचर डिफरेंस है, 100 माइनस टी का, और लेंथ कितनी हो गई है, 9 सेंटीमीटर। तो के ए और के ए गया, आई बात समझ में। तो ये कितना हो जाएगा, 100 बाय ट्वेंटी Is equals to hundred minus T by nine. तो ये कटा दो पंचे दस, हो जाएगा नौ पन्ना पैंतालीस, hundred minus forty five is fifty five. तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। खत्म। कितनी आ गई वैल्यू, 55 डिग्री सेल्सियस। बस समझने समझने की बात थी और कुछ भी नहीं था बाबा, कुछ भी नहीं था। अब आप ये बोलो कि सर ये क्वेश्चन आप समझाइए भी तो, सर ये क्वेश्चन आप समझाइए भी तो, ना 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 भाई, इतना टाइम कहाँ है भाई। अब हमारी प्रिपरेशन एकदम जोरों शोरों से हो जानी चाहिए कि क्वेश्चन सामने आए, फॉर्मूला लगाओ और आंसर निकालो। अब हमारे पास सजाने का टाइम नहीं है कि सर ये कैसे हुआ, सर वो कैसे, अरे ना बाबा, फिर तो आपको कंसेप्चुअल वीडियोस में आना पड़ेगा देखने के लिए ये सब। आओ भाई, a body cools from a temperature of 3T to 2T in 10 minutes. ठीक है, the room temperature is T. Okay, जितना बोला है पहले मैं उतना करूंगा। <clears throat> 3T से टेम्परेचर डिफरेंस हुआ है, कितना हुआ है टेम्परेचर, 3T से गिरा है टेम्परेचर 2T, ठीक है ना, कितने टाइम में, 10 मिनट में, ठीक है। Is equals to K into average temperature आता है, एवरेज टेम्परेचर इसका क्या होगा, 3T plus 2T divide by two minus surrounding का टेम्परेचर कितना है, कुछ दिया नहीं है तो मैं मान लेता हूँ सराउंडिंग का टेम्परेचर है टी, ठीक है। The room temperature is T, अच्छा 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 अच्छा, ठीक है। चलिए तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कितना आ जाएगा, T by ten is equals to K, ये हो जाएगा तीन और दो पाँच, five T by two minus T, ये हो जाएगा five T by two, five minus two T by two, तो T by ten is equals to K, five T minus two T is three T by two. आप देख सकते हो टी से टी कट जाएगा, तो यहाँ पर के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two into two upon thirty, two upon thirty ना, ये टू जाएगा इधर, तीन आएगा नीचे, दस तीस तीस, तो हो जाएगा टू बाय थर्टी, यानी कि वन बाय फिफ्टीन। के की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाय फिफ्टीन। समझे कि नहीं समझे, समझे कि नहीं समझे, के की वैल्यू आ गई है वन बाय फिफ्टीन। आगे बढ़ते हैं, assume that the Newton's law of cooling is applicable, the temperature of the body at the end of next ten minutes, next ten minutes, दस मिनट में क्या हुआ भाई, थ्री टी से टू टी आ गया टेम्परेचर। अब अगले दस मिनट में क्या होगा, तो भाई मुझे पता है कि अभी बॉडी किस पर है, दस मिनट बाद बॉडी किस टेम्परेचर पे थी, टू टी टेम्परेचर पे। अब यहीं से कैलकुलेशन चालू होगी, तो मुझे लगा भाई टू टी से कोई टी डैश टेम्परेचर तक बॉडी पहुंच जाएगी अगले दस मिनट में, फिर से अगले दस मिनट में, ठीक है ना। इज इक्वल्स टू के की वैल्यू कितनी है, वन बाय फिफ्टीन। वैसे निकालने की जरूरत नहीं थी, क्यों, रेशो लेता तो कट जाता, हमसे कुछ पूछा नहीं था, हमसे तो सीधे टी डैश की, हमसे क्या पूछा है भाई, the temperature of the body at the end of next ten minutes. हाँ तो हमको के के की वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं थी, कोई बात नहीं, चलो अब निकाल लिया है तो one by fifteen, two T minus T dash upon ten is equals to one by fifteen, bracket के अंदर अब बताओ two T plus T dash divide by two minus T dash, सही है? हाँ सर बिल्कुल सही है। तो ये कितना हो जाएगा, two T minus T dash upon ten upon, अरे मिट जा, upon ten is equals to, अरे यहाँ टी डैश क्यों हो गया भाई, ये टी होगा ना, रूम टेम्परेचर तो टी है, टी डैश कैसे पहुंच जाएगा, चलो टी, तो one by fifteen, one by fifteen ये हो जाएगा टू टी माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा टी डैश बाय टू, ठीक है ना, पक्का? हाँ सर पक्का। तो यहाँ देखो ये हो जाएगा fifteen thirty T minus fifteen T dash is equals to एक कट जाएगा, कितना आ जाएगा फाइव टी। ये टी डैश क्यों है भैया, टी डैश क्यों लिख रहा हूँ सर, टी डैश क्यों लिख रहा है, टी डैश क्यों लिख रहा हूँ, टी डैश क्यों लिख रहा है, टी बाई टू। अरे यार ये तो टी डैश ही है यार <laughs> तुम लोग भी यार। चलो तो thirty T is equals to five T dash ही हो जाएगा ट्वेंटी टी डैश के बराबर, ये जीरो जीरो कट गया तो टी डैश किसके बराबर आ गया, थ्री बाय टू टी के बराबर आ गया। मुझे लगा ऊपर वाला टी डैश तो नीचे कंटिन्यू नहीं कर दिया मैंने, नहीं तो टी डैश की वैल्यू आ गई थ्री बाय टू टी के बराबर। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A black body is at a temperature of 5760 Kelvin. The energy of radiation emitted by the body at wavelength 250 nanometer is U1. Okay. Wavelength 500 nanometer is U2 and that at the 1000 nanometer is अच्छा uh, the energy of radiation emitted मतलब अच्छा मतलब वो बोल रहा है इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन बताइए। तो पहले वाले 250 नैनोमीटर वेवलेंथ की जो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है U1 बोल दिया, 500 नैनोमीटर की जो वेवलेंथ है उसका रेडिएशन बोल दिया, इंटेंसिटी कितनी है U2, और U3 कितनी बोल थाउजेंड नैनोमीटर की बोल दिया U3 है। अच्छा ये फालतू एनर्जी एनर्जी बोल के परेशान करते हैं, पागल है क्या है NEET 2016 वाले, क्या है यार ये ये क्या बोल दिया आपने एनर्जी एनर्जी। अरे यार सीधे सीधे नहीं बोल सकते थे कि भैया इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है, एनर्जी बोल दिया, बच्चों को कंफ्यूज कर दिया। अरे मैं खुद पढ़ रहा हूँ तो मेरी जीभ फंस रही है कि ये क्या बोल रहा है। एक्चुअल में ये जो एनर्जी ऑफ रेडिएशन बोलना चाह रहा है और कुछ नहीं है, इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है, ऐसा मानकर चलो। तो भैया 250 नैनोमीटर की जो वेवलेंथ है उसकी जो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है उसको उसने U1 बोला है, जो 500 नैनोमीटर की वेवलेंथ की जो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है उसको उसने U2 बोला है, और 1000 नैनोमीटर की वेवलेंथ की जो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है उसको उसने U3 बोला है। वीन्स कांस्टेंट बता दिया इतना है। तो बताइए which of the following is correct, which of the following is correct, which of the following is correct. यार सीधी सीधी बात है कि हमने ना यहाँ पर शायद वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ जब हमने पढ़ा था तो हमने उसमें वीन्स कांस्टेंट के बारे में बात की थी। कहाँ गए बेटा, कहाँ चले गए जी, ठीक है, कितनी थी 2.89 point eight nine ten to power minus three metre kelvin थी, है ना, 2.89 point eight nine into ten to power minus three metre kelvin, ठीक है, okay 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 okay, ठीक है। यहाँ पर आपको कितनी दी गई है, यहाँ पर आपको दी गई है 2.88 point eight eight into ten to power six nanometre के केल्विन। अच्छा नैनोमीटर केल्विन दी गई है, 2.88 point eight eight into ten to the power six nanometre kelvin दी गई है। इसको पहले मीटर केल्विन में चेंज कर लूँ, पहले इसको मीटर केल्विन में चेंज कर लूँ, हाँ सर बिल्कुल कर, अच्छा, कर लीजिए। तो उसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा 2.88 point eight eight into ten to power six को ten to power minus nine से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मीटर केल्विन में चेंज हो जाएगी। ये कितना हो जाएगा 2.88 point eight eight into ten to power minus three metre kelvin. अब सही है, आओ भाई तो मैंने ये बोला कि सुनो सुनो, हमको पता करना है इसमें से कौन सी इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन सबसे ज्यादा है, किस किस वेवलेंथ की इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन सबसे ज्यादा है। तो मैंने कहा यार ये तो आराम से पता चल जाएगा। कैसे? अगर मुझे लैम्डा मैक्स निकालना है कि किस वेवलेंथ की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा है, तो आप क्या करो, वीन्स डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट उठाओ 2.88 into ten to the power minus three और डिवाइड कर दो उसको किससे, उसको डिवाइड कर दो किससे, किससे, टेम्परेचर से। कितना दिया है वो, five seven zero, five seven six zero kelvin, five seven six zero kelvin, ये केल्विन से केल्विन कट गया, ठीक है ना। अच्छा यहाँ सब नैनोमीटर में ही थी, खैर मुझे करने की जरूरत नहीं, मुझे लगा, मैंने सोचा कि वो मीटर में दी होगी, कोई बात नहीं, कर लिया तो अब कर लिया, उससे कुछ गलत नहीं होगा। यहाँ से आप सॉल्व करोगे तो जो लैम्डा मैक्स है उसकी वैल्यू लगभग लगभग 500 नैनोमीटर आ जाएगी। मैंने क्वेश्चन में नैनोमीटर नहीं देखा, मैंने क्वेश्चन में मीटर देख लिया, तो कोई बात नहीं, इसको मीटर में चेंज कर लिया, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आंसर बराबर ही आने वाला है। तो जैसे ही मैंने लैम्डा मैक्स निकाला वो 500 नैनोमीटर आ गया। अब मैंने जैसे ही देखा 500 नैनोमीटर तो ये है, मतलब ये है, मतलब इसकी इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा नंबर में यही वाली वेवलेंथ क्या हुई है, रेडिएट हुई है। तो इसका मतलब ये है कि U2 सबसे ज्यादा है, U2 बड़ा है किससे, U1 से भी, और U2 बड़ा है किससे, U3 से भी। ठीक, चेक करते हैं, U3 zero zero, इससे तो कोई मतलब नहीं है भाई मुझे, U1 बड़ा है U2 से, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, हो ही नहीं सकता भाई। U2 U1 से बड़ा है, हाँ ये बिल्कुल सही बात बोली है, और ये क्या हो गया है, गलत हो गया है। यहाँ आपने NEET का 2016 वाला क्वेश्चन खत्म कर लिया है। एक चीज़ यहाँ पर नोटिस करने वाली ये थी कि आपको नैनोमीटर में दी गई थी चीज़ें, तो आप नैनोमीटर से ही सॉल्व कर सकते थे, आंसर आपका सीधे सीधे तब भी आता, चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। और ये जो एनर्जी ऑफ रेडिएशन बोली है, एक्चुअल में ये इंटेंसिटी ही है, सबसे ज़्यादा नंबर में कौन सी वेवलेंथ की रेडिएशन बाहर निकली है वो बताना चाह रहा है, हमने निकाल लिया। आ जाओ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A piece of iron is heated in a flame, it first become dull red, अच्छा becomes reddish yellow and finally turns to white hot. मतलब कलर बदल रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर आप बढ़ा रहे हो कलर बदल रहा है। The correct explanation for the above observation is possible by using, NEET 2013 का क्वेश्चन है। अरे यार देखो, टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, अलग अलग वेवलेंथ की क्या कर रहा है वो, रेडिएशंस एमिट कर रहा है। कौन? ये जो बॉडी है, ये जो पीस ऑफ आयरन है, इसका आप टेम्परेचर बढ़ाते जा रहे हो तो ये अपने अंदर से अलग अलग कलर की वेवलेंथ की रेडिएशन क्या कर रहा है, एमिट कर रहा है। टेम्परेचर बदल रहे हो, वेवलेंथ बदल रही है, टेम्परेचर बदल रहे हो, वेवलेंथ बदल रही है। कौन सा लॉ है? वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। कौन सा लॉ है? Wien's displacement law. Clear? पक्का? जी सर एकदम पक्का। तो चलिए भाई इसी के साथ खत्म होते हैं हमारे ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और हमने खत्म कर लिया है Thermal Properties of Matter को। आपको पता है Magnet Brains की अपनी वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम नाम से, आप गूगल पर जाकर टाइप करेंगे Magnet Brains डॉट कॉम तो ये वेब पेज आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पर जितना भी कंटेंट है सब फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल करा दिया गया है। मान लीजिए आप NEET के स्टूडेंट हैं, आप NEET पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा कोर्स आपके सामने आ जाएगा। मान लीजिए आपको Crash Course देखने का मन है, आप Crash Course पर जाकर वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे, किस पे? वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट आपके सामने आ जाएगा, है ना। अब आपको अगर Crash Course देखना है तो फिर आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो देखिए ऐसा पढ़ाते हुए मैं आपकी आंखों के सामने आ जाऊँगा, ठीक है।
हमारी आइडियोलॉजी है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं। फ्री का मतलब ये नहीं होता कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में चाहते हैं हम थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट, वो आप हमें कैसे दे सकते हैं? हमारे वीडियोस को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। चैनल कौन सा है? Magnet brains IIT JEE NEET, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करके, इससे हमारा मोटिवेशन हाई रहेगा और हम आपके लिए और भी नई चीज़ें लेकर आते रहेंगे। तो चलिए करते हैं लेक्चर को खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.